नमस्कार सर और नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आ, कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार के आज के प्रश्नोत्तर के सेशन में, जिसका हमेशा से ही आप लोगों को बड़ी बेसब्री से इंतजार रहता है। आ, मैं हूं आपका होस्ट परेश शिरढोणकर और मैं आशा करता हूं कि कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार के साथ आपकी गर्भावस्था की ये यात्रा बहुत उत्तम तरीके से चल रही है। और आज के सेशन में हमारे असंख्य सवालों के जवाब देने के लिए एक बार फिर से उपस्थित है कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार के प्रणेता professor Vipin Joshi sir. Sir बहुत बहुत स्वागत है आपका। सर के बारे में मैं थोड़ा परिचय देना चाहूँगा। शुक्ल यजुर्वेदी ब्राह्मणों की कण्व शाखा में जन्मे प्रोफेसर विपिन जोशी सर का जन्म अत्यंत धार्मिक परिवार में हुआ। वेदों शास्त्रों का अध्ययन पठन, यज्ञ याज्ञादि का पौरोहित्य यह आपकी कुल परंपरा में रहा। इसी के साथ ज्योतिष का गहनतम शास्त्रोक्त अध्ययन तथा लोक कल्याण के लिए उसका सांगोपांग उपयोग करने में भी आपका परिवार हमेशा अग्रणी रहा। आज के युग में जो लोग यह मानते हैं कि शास्त्र और विज्ञान सर्वदा भिन्न हैं और शास्त्र पारंगत व्यक्ति साइंस नहीं जान सकता या फिर साइंस में कमांड रखने वाले को शास्त्र कल्पित लगते हैं, आ, मुझे लगता है उन्हें प्रोफेसर विपिन जोशी सर से अवश्य मिलना चाहिए। आपने इंडिया के टफेस्ट एग्जाम I I T में एक बार नहीं, दो या तीन बार भी नहीं, बल्कि पूरे पांच बार लगातार जोन टॉपर देकर एक अद्भुत रिकॉर्ड कायम किया है। यदि आप सोचते हैं कि उनके टैलेंट की कीर्तिमान गाथा यहीं तक सीमित है तो आप गलत सोच रहे हैं। साल दो हज़ार अठारह में आपने आई I T J E E में ऑल इंडिया टॉपर देकर आई I T J E E के ट्रेनिंग में शीर्ष पर अपना नाम अंकित किया। इस वर्ष भी तकरीबन कुछ माह पूर्व ही आई I T J E E की परीक्षा में ऑल इंडिया टॉपर देकर एक बार फिर से आपने अपनी दुर्लभ प्रतिभा का परिचय दिया। प्योर साइंस हो या अध्यात्म, फिजिक्स के टफ कॉन्सेप्ट्स हो या शास्त्रों पर आधिपत्य, हर फील्ड में विपिन सर आज भारत ही नहीं अपितु भारत के बाहर भी अपना लोहा मनवा चुके हैं। आपको अपने तपस्वी जीवन तथा आई I T J E E में अध्यापन, गर्भ संस्कार विषय पर अतुलनीय योगदान के कारण भारत के कई गणमान्य जन, जिनमें भारत के माननीय रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी, लोकसभा अध्यक्ष श्रीमती श्रीमती सुमित्रा महाजन जी, मानव संसाधन विकास और जल संसाधन मंत्री श्री सत्यपाल सिंह जी, वरिष्ठ केंद्रीय मंत्री श्री नितिन गडकरी जी, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री Shri Mansukh Mandaviya ji, the News Broadcasters Association of India के अध्यक्ष और Strategic Affairs of the Indian Broadcasting Foundation के उपाध्यक्ष तथा वरिष्ठ संपादक श्री रजत शर्मा जी तथा एकाधिक राज्यों के मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री पुरस्कृत कर चुके हैं। तो ये एक सर का संक्षिप्त परिचय था। आ, सर आपकी अनुमति से अब हम आज के आ, से सत्र का आरंभ करेंगे। हर समय की तरह कई प्रश्न हैं सर, उसमें से कुछ प्रश्न। पहला प्रश्न रेखा पटेल जी का है सर, इनका आठवां महीना है, ये सोलापुर महाराष्ट्र से है। इनका कहना है, नमस्कार सर, आ, मेरा आपसे निवेदन है कि यदि हो सके तो आपका एक छोटा सा वीडियो आपकी वॉइस में भेज दीजिएगा, ताकि मैं जिन्हें सजेस्ट करूं उन्हें वो वीडियो दे सकूं, ताकि वह लोग भी आपके ऐप का लाभ उठा सके। सर, मैं प्रेगनेंसी से पहले और अभी भी यही सोचती हूँ कि मेरी संतान स्वामी विवेकानंद जी जैसी हो। अभी आठवें महीने तक जो भी हो सकता है, जैसे उनकी जीवनी को पढ़ा, उनके बारे में वीडियो आदि देखे हैं मैंने, इसके अलावा भी अगर कुछ हो तो कृपया आप मार्गदर्शन करें।
सदाशिवसमारंभं शंकराचार्य मध्यमाम् अस्मदाचार्य पर्यन्तां वंदे गुरु परंपराम। आज भारत के एकाधिक हिस्सों में गणपति विसर्जन हुआ है, तो बप्पा आज इतने दिन अपने घर पे रहने के बाद में खुद के घर गए।
जी।
<laughs> श्री राम जय राम जय। भगवान है या नहीं, अब हमारे लिए तो मतलब आप सभी लोगों के लिए मेरे ख्याल से ऐसा ही होगा कि अब भगवान अगर सामने प्रकट भी हो जाए, हम इस बात को बहुत बार कह चुके हैं और फिर हम रेखा जी के प्रश्न पे आएंगे, चूँकि आज गणपति का विसर्जन का दिवस है, इसलिए कुछ कि कई एक बार हमसे अधिकाधिक एकाधिक बार ये बहस लोग कर चुके हैं अन्य अन्य जगहों पर कि कोई नास्तिक है तो वो कहता है कि मैं आस, आप आस्तिक हैं और मैं नास्तिक हूँ।
जी।
तो आस्तिक होना भी एक आस्था है कि भगवान है, और नास्तिक होना भी एक आस्था ही है कि भगवान नहीं है, उसकी इस चीज़ पे आस्था है। तो उन्होंने कहा जब दोनों ही आस्था है तो फिर अंतर क्या है? हम भी हम नास्तिक हैं, ये हमारी आस्था है कि भगवान नहीं है। तो हमने उस समय उत्तर ये दिया था कि हम मानते हैं कि भगवान है और आप मानते हो कि भगवान नहीं है, ये दोनों की आस्था तो है, पर मान लीजिए कि भगवान हो और भगवान प्रकट हो जाए भी, तो आपकी आस्था पूरी तरह से टूट जाएगी।
जी।
लेकिन अगर भगवान है और प्रकट हो जाए तो हमारी आस्था पे तनिष लेश मात्र भी परिवर्तन नहीं आएगा। तो इसीलिए हम इसीलिए आपसे ये कह रहे हैं कि थोड़ी देर के लिए कल्पना करिए कि भगवान अपने होने का प्रमाण स्वयं नहीं देते, लेकिन प्रकृति उनके होने के कितने प्रमाण अगर हम ध्यान से देखें तो देती है। जिनके घरों पे गणपति विराजित होते हैं गणपति उत्सव के समय, वो जब गणपति बिठाते हैं अपने घर पे, किसी घर पे डेढ़ दिन के होते हैं, किसी घर पे पाँच दिन के होते हैं।
वो फाइन।
अब भारत के अधिकांश हिस्सों में चूंकि लोकमान्य टिलक द्वारा उसको उत्सव की एक परंपरा शुरू की गई थी अंग्रेजों के प्रतिकार के तौर पे, कि उस जगह लोग इकट्ठा होने के लिए कोई आज की जैसी स्थिति तो थी नहीं कि मोबाइल, व्हाट्सएप और ऐसा भी अखबार में ऐड दे दिया, तो लोग कब इकट्ठे होंगे?
जी।
तो गणेश गणपति के समय अगर अपन उत्सव बनाएंगे, अगर चौराहों पे गणपति को बिठा के, तो तो लोकमान्य टिलक द्वारा गणपति, कई लोगों को ये लगता है कि गणेश उत्सव की शुरुआत लोकमान्य टिलक ने करी। वो वो गणपति तो शास्त्रीय दृष्टि से बैठते हैं, लेकिन लोकमान्य टिलक ने उसको सार्वजनिक रूप से उनको बिठाना शुरू किया ताकि लोग इकट्ठे हों, और जब लोग इकट्ठे होंगे तो उनको देश काल की परिस्थिति के बारे में बताकर अंग्रेजों का प्रतिकार करने के लिए प्रेरणा दी जा सके।
जी।
तो हम संकेत करेंगे कि ध्यान दीजिए कि भगवान होने का प्रमाण प्रकृति सृष्टि आपको कितने तरीके से रोज देती है, अगर ध्यान से देखें तो। जैसे कैसे आपके घर में बप्पा आए, आप बप्पा को विराजते हो अपने घर पे, आरती करते हो, मोदक का नैवेद्य बनाते हो और अन्य अन्य उनको जो जो करते हो, रोज आरती होती है सुबह शाम, है ना। और ध्यान से सोचो कि जिस दिन बप्पा का विसर्जन होता है और अपन बप्पा को लेके जाते रहते हैं विसर्जन के लिए, तो सच में अपने को ऐसा लगता है कि नहीं कि कोई अपने घर का सदस्य है या कोई अपने घर पे आया था कुछ दिनों के लिए और अब वो जा रहा है वापस।
जी।
और अपन बोलते हैं कि गणपति बप्पा मोरया पुढच्या वर्षी लवकर या, अगले साल जल्दी आना। कल्पना कीजिए कि मेहमान हमें पसंद नहीं आता <laughs> श्री राम जय राम जय जय राम, लेकिन बप्पा आते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि जब जाते हैं तो पाँच दिन भी क्यों ना रुके, पर जाते समय हमारी आंखों में आंसू आते हैं। हमको ऐसा लगता है कि सच में हमारे घर पे कोई है ना, कोई था, वो जा रहे हैं।
वो
तो वो भगवान के होने के रोज ही प्रमाण है अगर हम ध्यान से देखें तो। दूसरी बात यह है कि आपके प्रश्न के रूप में आपका प्रश्न ये था कि कोई मैं कोई वीडियो क्लिप या आवाज़ बना के दूं जिससे आप और भी लोगों तक कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार को पहुंचा पाएँ। तो ऐसी कोई अभी जैसे <laughs> मुझे समझ में नहीं आया आपका प्रश्न कि मुझे करना क्या है इसके लिए। मतलब आप उन्हें ये क्यू एन ए सेशन जो होता है इसको हम भी हम ओपन करने का सोच रहे हैं, क्योंकि कई जगहों से हमें ये कहा गया कि ये अगर ओपन होता तो हम अपनी माताजी को भी दिखा सकते थे, वो भी अगर वो अटेंड कर पाती, मैं अपने भाई को, कोई अपने किसी को तो करने का सोच रहे हैं। इसके अलावा हमें कोई इतना उसमें कोई ऐसी कोई रुचि है नहीं। आज भी तकरीबन तकरीबन हम बताएं ना बताएं, लेकिन हम सिर्फ आपको संके, संकेत देने के लिए कह रहे हैं कि आज भी तकरीबन आठ लाख रुपए महीने का हम मैं अपनी ही जेब से लगा रहा हूँ इस चीज़ के लिए। मतलब आपको अगर लग रहा हो तो कि कोई हमें भगवान श्री राम जय राम जय जय राम, तो वो आपको लग रहा है, लेकिन कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार उसी विधा से चल सके जो शास्त्रीय है और उसी तीन सौ साठ डिग्री विधा से जिसमें दुनिया मतलब उसमें मेडिटेशन भी हो, उसमें योग भी हो, उसमें प्रवचन भी हो, उसमें ये क्यू एन ए जैसे सेशंस हो, उसमें और जो जो होता है वो सब हो। उसका आज भी हम आठ लाख रुपए स्वयं की जेब से व्यय कर रहे हैं कि वो चीज़ चलना चाहिए जिस तरीके से चलती है। पर आपकी भावना स्तुत्य है, इस भावना को लेकर अगर हमसे कोई वीडियो या कुछ बन सकेगा तो हम बना देंगे। इसके अलावा और वो स्वामी विवेकानंद का जैसे आपको शिशु चाहिए तो स्वामी विवेकानंद जैसा शिशु ये पूर्व जन्मों के पुण्यों से प्राप्त होता है, इसमें कोई संदेह हम ना रखें। अभी हम चार दिन पहले दिल्ली में थे, स्वास्थ्य केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने गर्भ संस्कार को अभी कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार को पुरस्कृत किया है दिल्ली में। तो हम वहाँ थे, तो जब हम वहाँ थे तो हम दिल्ली में रामकृष्ण आश्रम है, अगर आप में से कोई दिल्ली रहता होगा या दिल्ली गया होगा तो पहाड़गंज के पास में रामकृष्ण मिशन आश्रम है, हम वहाँ गए थे। अब वहाँ गए तो वहाँ का वो वातावरण इतना शांत और वो रामकृष्ण ठाकुर की मूर्ति मतलब इतनी सुन, तो हमको उस समय यही लगा और हमने अपने साथियों से, जो हमारे साथ ऑफिस के तीन और लोग थे, तो हमने उनसे कहा कि थोड़ी देर के लिए कल्पना करिए कि बत्तीस साल एक मनुष्य जिया और दिल्ली जैसी जगह पे इतने बड़े आश्रम की स्थापना हो गई, तो भले ही उन्होंने न करी हो, उनके परवर्तियों ने, उनके बाद आने वाले उनके शिष्य, उनके शिष्य, उनके, लेकिन जिसका परवर्ती भी ऐसा होगा उसको किसने चुना होगा?
वाह।
स्वामी विवेकानंद ने। किसी समय आप ये कनेक्ट करते जाएंगे तो तो रेखा जी, स्वामी विवेकानंद जैसे शिष्य ये पूर्व जन्मों के पुण्यों का प्रतिफल उनके माँ की गोद में था। और दूसरा, ये भगवान जब कोई साधारण काम आपको करना होता है तब आप उस काम को चुनते हैं, याद रखिए। मुझे करियर बनाना है किसी चीज़ में तो मैं चुनूंगा उसको, लेकिन अगर भगवान को कुछ करना रहता है तो वो चुनता है कि ये इसको मैं चुन के ये काम करवाऊंगा। तो वैसे ही स्वामी विवेकानंद की माता को और उनके पिता को चुना गया था भगवान द्वारा कि ये होगा एक मनुष्य जो वेदांत की भगवा पताका को अखिल विश्व में फिर से प्रतिस्थापित करेगा। कृण्वन्तो विश्वमार्यम का और वसुधैव कुटुंबकम का नाद ये फिर से विश्व में गूंज जाएगा कि हम इस संसार को श्रेष्ठ करने के लिए हिंदू समाज का जन्म। आपका प्रश्न ये है कि आपका भी शिशु वैसा हो, इसके लिए क्या करना? तो भगवान की कृपा के अलावा यह संभव नहीं। भगवान से ही प्रार्थना की जा सकती है कि भगवान वैसा कोई एक युगांधर, युग को, युग पे असर डालने वाला मेरी गोद में डाल। श्री श्री ठाकुर से, रामकृष्ण परमहंस से प्रार्थना की जा सकती है कि जैसे आपने किसी नरेंद्र को विवेकानंद बना दिया, आपने किसी एक अबोध बालक को जो लॉजिक के बगैर कोई चीज़ मानता नहीं था, उसको आपने जो भक्ति मार्ग में ही आगे थे, सोचिए एक गुरु भक्ति मार्ग में कितने तल्लीन और शिष्य परम परम साइंटिस्ट जैसा कि मानूंगा ही नहीं जब तक कोई चीज़ प्रमाणित नहीं होगी।
वाह।
तो इसीलिए श्री श्री ठाकुर से और भगवान से ही प्रार्थना की जा सकती है कि भगवान शास्त्रीय विधि से गर्भ संस्कार कर रही हूँ, बाकी सब आपके हाथ में है, मुझे विवेकानंद जैसा कोई देना। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये सोच रखने के साथ में ही शिशु जन्म हो जाए, उसके बाद में विवेकानंद जैसे संस्कार उसके अंदर हम डालें, हम उसको ये समझाएं कि क्या है हिंदू धर्म। हम उसको जितना नौ महीने तक कार्य किया है उससे भी ज़्यादा कार्य उसके बाद में भी होता है, है ना। तो वो कार्य छोड़ना नहीं चाहिए माताओं ने। जितनी भी आप सभी माँ बनने की कगार पे होंगी या बनने वाली होंगी, हमारा यही संकेत है कि स्वामी विवेकानंद जैसा शिशु भगवत इच्छा से होता है। आपने गर्भ संस्कार विधा करी है तो आपने उस शास्त्रीय विधा को किया है जो ऋषियों को स्वयं भगवान ने दी थी, इसीलिए वो भगवान की दी हुई विद्या है, उसमें हम हम मेरा और आपका कुछ भी नहीं है।
जी।
तो वो तो आपने करी है। और आगे जब शिशु का जन्म हो तो उसको स्वामी विवेकानंद के पथ पर डालिए, और वो पथ है वेदांत का, वो पथ है ज्ञान का, वो पथ है भक्ति का।
एक बहुत बड़ा एक आजकल जो लोगों के मन में बहुत बड़ा, there is a great misconception in the in this prevailing world what I am witnessing now. मैं आजकल इस दुनिया में, इस संसार में एक बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन देख रहा हूँ, और वो मिसकंसेप्शन ये है कि अगर बच्चों को भगवत गीता पढ़ाएंगे, बच्चों को धर्म के रास्ते पे डालेंगे तो वो इंग्लिश कैसे बोलेंगे, है ना, वो कैसे कोई साइंस यानी I I T Y I T N बन, मेरे को आई I T N बनाना है तो कैसे होगा।
हम्म जी
इस सब फालतू की बात है। इस दुनिया में हम आज आप किसी महाराष्ट्रियन घर पे देखते हैं हम, तो वो बोलती हैं, उनकी मम्मी, उनकी माँ हमें बोलती हैं कि अगर बच्चे को हम इंग्लिश घर पे नहीं बोलेंगे तो बच्चे को इंग्लिश कैसे आएगी।
जी
तो हम उन्हें कहते हैं कि थोड़ी देर के लिए तेंदुलकर को सुन लो, वो उसको भी इंग्लिश आती है जबकि वो दसवीं फेल, उसको मराठी आती है कि नहीं। वो जितने आपके पहले की पीढ़ी के महाराष्ट्रियन लोग थे उनके घरों पे मराठी बोलते थे और वो बड़े बड़े पदों पे पहुंचे, सब बड़े बड़े वो बन गए। तो क्या कहेंगे इसको, सब फालतू के हमको हमारे दिमाग में ठसवाया गया है। आपका बच्चा तीन सौ साठ डिग्री होना चाहिए, याद रखिए, he should be a complete man. Complete man का मतलब हम कोई पुल्लिंग स्त्रीलिंग नहीं बोल रहे हैं, लेकिन धर्म के ही धर्म समझाता है कि पढ़ना क्यों। तो हमारा ऐसा मानना है कि जन्म होने के बाद भी उसको स्वामी विवेकानंद के पथ पर डालने की वृहद गुरुतर जिम्मेदारी आपके कंधों पर है। माँ की ही गोद में सृष्टि और प्रलय है, माँ की ही गोद में कल का कोई ओसामा बिन लादेन अगर है तो कल का कोई विवेकानंद भी माँ की गोद से ही निकलता है। तो ये याद रखना पड़ेगा।
जी बहुत बहुत धन्यवाद सर। सॉरी मैं सुनने में तल्लीन हो गया था।
श्री राम,
रेखा जी, आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा बहुत ही सुंदर तरीके से, और शायद सभी के लिए ये एक प्रेरणादायक बात रहेगी।
श्री राम।
अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे सर हम। चंद्रलेखा जी का प्रश्न है, इनका छठवां महीना है और ये आजमगढ़ उत्तर प्रदेश से है। इनका कहना, नमस्ते सर, इस बार जब मेरा तीसरा स्कैन हुआ तो उसमें बेबी के दोनों किडनी में माइल्ड पैलेक्टासिस पता चला, जिससे किडनी में सूजन होना भी कहते हैं। वैसे तो डॉक्टर ने कहा है कि धीरे धीरे प्रेगनेंसी बढ़ने के साथ खत्म हो जाता है, तो और लेकिन जैसा कि हमने देखा है कि उनके साथ पहले भी एक केस हुआ था, तो उसके कारण हमको टेंशन हो जाती है कि सब ठीक होगा कि नहीं, इसलिए अब डर लगता है कि फिर से कोई गलत ना हो। कृपया आप मार्गदर्शन करें।
तो आप इसको मेडिकल किसमें डालने वाले थे ना?
हाँ, मतलब मैं इसको बता दिया है, तो ये मेडिकल में है, तो ये डॉक्टर का प्रश्न है इसका, और ये हमने डॉक्टर के इसमें आ, मतलब उनको जैसे सेशन होगा तो हम उसमें इन प्रश्नों को अवश्य लेंगे। सर इसमें केवल उनको ये है कि आप उनको कहीं कुछ एक दो शब्द कुछ कह सकते हैं तो।
देखिए, ये जो आप मुझसे मेडिकल टर्मिनोलॉजीज कई बार प्रश्नों में आती है, अभी आपका सत्र चल रहा है, कुछ दिनों पहले दूसरा सत्र था, ये मेडिकल टर्मिनोलॉजीज आप you have posted a right letter on a wrong address, सिर्फ इतना रहता है कि ये मेडिकल टर्मिनोलॉजीज की इतनी अंदर की चीज़ें मैंने स्टडी की नहीं कभी। मेरी फील्ड पूरी मैथ्स और साइंस की और वो सब रही, फिजिक्स वाली, तो वो आने वाले कुछ दिनों में जो डॉक्टर सेशन है उसके लिए है ना, तो आप ही अगर उनको बता देंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा।
जी जी हाँ।
अभी वो उसके लिए होगा। आप अगर मुझसे ही ये कोई चीज़ जानना चाहते हैं तो मैं आपके लिए प्रार्थना कर सकता हूँ भगवान से।
पता नहीं अब अनुभव थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे आ रहा है कि कभी कभी भगवान अपनी दया के कारण जो है कभी कभी प्रार्थना सुन लेते हैं, तो उतना मुझ पर विश्वास रखिए, वो मैं कल ही करूँगा।
बिल्कुल, धन्यवाद सर। अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे। अगला प्रश्न सर पूजा सैनी जी का है। इनकी डिलीवरी हो चुकी है, पानीपत हरियाणा से है, और इससे ही मिलता जुलता प्रश्न, मतलब सेम ही प्रश्न है एक तरह से, रागिनी जी का है, सातवां महीना, बेंगलोर कर्नाटक। इनका कहना है कि जय श्री राम गुरु जी, सबसे पहले तो आपका और पूरी कृष्णा कमिंग टीम का धन्यवाद, और दूसरा मेरे हस्बैंड का, जिन्होंने मुझे पूरी प्रेगनेंसी में स्पेशल फील करवाया। ये पूजा सैनी जी बता रही है।
हाँ
He is very careful about me. तो गुरु जी मेरा प्रश्न है, क्या भादों के महीने में, भाद्रपद माह में डिलीवरी शुभ नहीं होती है? क्योंकि कुछ लोग ऐसा करते हैं कि कुछ लोग ऐसा कहते हैं क्योंकि चूंकि इनकी डिलीवरी चौबीस अगस्त को हो चुकी है और आपकी कृपा से बेबी बॉय हुआ है, सी सेक्शन से हुआ है, तो एक तो इनके कहना ये है। दूसरा इनका कहना है कि सर आजकल मुझे उल्टे सीधे सपने आते हैं जिसके कारण मेरा मन बहुत घबराता है, तो मेरी आपसे प्रार्थना है कि मेरी समस्या का समाधान करें। बच्चों के बारे में भी एक बार उनको ऐसा ही प्रश्न आया था, और सेम प्रश्न रागिनी जी का भी है सर, उनकी भी दो लाइन है कि उनका कहना है कि मेरे नए बच्चे का भविष्य कैसा रहेगा, क्योंकि मुझे सपना आता है, तो क्या भविष्य में वो आप जैसा बन पाएगा?
अगर आप भी एक शांत मना, बुद्धिमान और संस्कारित शिशु को जन्म देना चाहती हैं तो बिना देरी किए अभी Krishna coming Garbh Sanskar app download कीजिए, जहां आपको मिलेंगे इजी टू फॉलो वैदिक garbh sanskar कोर्सेज, जिन्हें फॉलो करके हजारों प्रेग्नेंट लेडीज ने एक शांत, बुद्धिमान और संस्कारित शिशु को जन्म दिया। ऐप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।
सैनी जी, पहले तो रेखा जी आपके पति को मेरी तरफ से बधाई कि आपने पति की तारीफ इतनी करी है कि उन्होंने मेरा काफ़ी ख्याल रखा और ये सब चीज़ें। तो अगर सैनी जी अगर बैठे हुए होंगे तो सबसे पहले तो पति को बधाई देना चाहिए। आप आप खुशकिस्मत हैं, भगवान आप दोनों के गृहस्थ को वैसे ही पल्लवित रखे जैसे पारिजात वृक्ष के फूलों को भगवान पल्लवित रखता है। हम पहले भी ये कई बार संकेत दे चुके हैं कि हिंदू धर्म में अपने को अपने घर पे दो चीज़ें अपने घर पे होना चाहिए। अगर वो पहले के घर अलग हुआ करते थे, पहले फ्लैट व्लेट सिस्टम नहीं था, पहले लोगों के प्रशस्त घर हुआ करते थे आंगन वाले। प्रयत्न करना चाहिए कि अपने घर में तुलसी तो हर हिंदू के घर पे होना चाहिए, चाहे फ्लैट हो तो भी अपने को तुलसी रखना चाहिए। और दूसरा जो है वो अगर अपने पास आंगन हो, यानी अगर जगह हो, तो पारिजात का वृक्ष ज़रूर लगाना चाहिए। जिस घर में भी पति और पत्नी के बीच में तनाव रहता हो या वाद की स्थिति रहती हो या ऐसा कुछ रहता हो, उसको पारिजात वृक्ष अपने घर पे लगाना चाहिए। जिस समय शास्त्र लिखे गए थे उस समय फ्लैट सिस्टम नहीं हुआ करते थे ना, उस समय तो मतलब प्रशस्त घर होते थे, मतलब क्योंकि जनसंख्या बहुत कम थी, लोग जंगल और उसमें गांव में से रहते थे।
ओ
वैसा करना चाहिए। पर आपका जो प्रश्न है वो स्वप्न, पहला प्रश्न आप थोड़ा देख लीजिए, पहला प्रश्न स्वप्न ही है और कुछ है?
स्वप्न जी, स्वप्न है उनका।
स्वप्न है। शास्त्रों में स्वप्नों के लिए बहुत सारा लिखा हुआ है, क्योंकि इसमें अब दिक्कत ये हो जाती है कि स्वप्न में किसी एक चीज़ को देखना अलग चीज़ को इंगित करता है और दूसरी चीज़ को देखना दूसरी चीज़ को इंगित करता है। कई बार स्वप्न हमारी उस समय की तात्कालिक परिस्थितियों के कारण होते हैं और कई बार शास्त्र जैसा कहते हैं कि अगर लगातार एक टाइप का अगर स्वप्न आ रहा होगा तो उस स्वप्न का अर्थ भी होता है। हमारे सबकॉन्शियस ब्रेन में और सुपर कॉन्शियस ब्रेन में, अब तो वेस्टर्न मेडिकल साइंस भी इस चीज़ को मानता है, और हम आपको शायद पिछले सत्र में, या हमें याद नहीं, लेकिन हमने कहा था है ना पिछले सत्र में ही कि आप थोड़ी देर के लिए सोचिए कि आपके जीवन में कई बार ऐसी घटनाएं होती है जो आप सोचती हैं कि यही कि यही घटना, यही मनुष्य था और यही जगह थी और इसी अंदाज में बोला था, और आप ये सोच ही नहीं पाते कि ये कैसे हो सकता है कि यही की यही घटना थी और ऐसा कुछ यही मनुष्य था।
कई जी।
तो ये क्यों होता है? क्योंकि ये आपके जो पूर्व जन्मों के कर्म हैं जो जितने भी, वो सब वो सब डेटा रूप में सेव्ड हो चुके हैं अब अंतरिक्ष में, स्टार्स और कॉन्स्टलेशंस और प्लैनेट्स के रूप में, उनकी रिलेटिव पोजीशंस के रूप में, और ये सब पहले से है। लेकिन वो जो पहले हो, आगे होने वाला है उसका पूर्वानुमान आपको अपनी उस उस स्टेट में जाके हो गया था कभी पीछे। तो जैसे जैसे मान लीजिए कहीं अगर आग जल रही हो, यज्ञ हो रहा हो, और आप दूर बैठ के यज्ञ के दर्शन भी करें तो देखिएगा थोड़ी देर बाद आपको उसकी आंच आने लग जाती है। तो वैसे ही कुछ पूर्वानुमान के आपको झोंके आ जाते हैं। तो हम इसीलिए इस चीज़ पे नहीं कह पाएंगे कुछ भी, क्योंकि शास्त्र ये कहते हैं कि अगर आपने मोर को देखा तो अलग है उसका अर्थ, और मोर पंख आपके हाथ में तो उसका अलग अर्थ है। तो हम आपको ये निवेदन करेंगे, यदि संभव हो आपके लिए तो तो आप ज्योतिष से कंसल्टेशन करें। कृष्ण कमिंगवरती आपण चालू केलंय का ते?
हो।
नाही चालू केलंय का
चालू अजून नाही केलं आहे, कन्सल्टेशन अजून नाही झालं चालू.
ओपन कन्सल्टेशन? केव्हा करणार मग तुम्ही लोक?
सांगतो.
करून द्या आता तर, है ना, करूनच द्या आता.
हो. हो सर.
किती <laughs> एक दीड वर्ष झालं असेल.
मी आत्ताच गोष्टी करतो.
तो आप ज्योतिष से विभाग से संपर्क करें, क्योंकि वो उसमें डीप में जाना पड़ता है अगर लगातार आ रहे होंगे तो। अगर लगातार नहीं है तो आपका काम बहुत आसान हो गया। कल आपको ये लोग एक मंत्र दे देंगे, दोन मंत्र दोन कोणताही त्यांना देऊन द्या की दोघां मंत्र कोणताही करू शकतो आपण.
हो, हो. हो, हो, हो.
तो दो मंत्र देंगे। शास्त्र कहते हैं कि यदि मात्र कुछ टेम्परली कोई चीज हो रही होगी तो इस मंत्र का अपने को, यानी एक सिंपल दो लाइन का मंत्र है, वो अपने को पढ़ना है और उसके बाद में अपने को भगवान को नमस्कार करके सोना है, और कुछ भी नहीं है, है ना।
जी, जी सर.
और उनका कुछ और भी था किसी और का,
जी. नहीं, उन- बाकी तो उन्होंने ये किया था, मतलब उनको ऐसा लगता है कि सपने में, जैसे रागिनी जी का कहना था कि सपने में आ, मतलब मेरे को आ, दिखता है तो मेरे को बच्चों के बारे में लगता है कि बच्चे का भविष्य कैसा होगा, बुरे सपने आते हैं.
उसका स्वप्न से कोई लेना देना नहीं है। आणि काही होतं तुम्ही प्रश्न वाच वाचा, कोण
नाही, त्याच्यामध्ये त्यांचं होतं की भादो के महीने में डिलिव्हरी शुभ नहीं होती.
आला की नाही दुसरा, तुम्ही वाचत जा, आपल्याला प्री कन्सीव्ह नाही करायचं, कारण की त्या लोकांना वो लोक त्या लोक वाट बघतात ना सत्राची, मग त्यानंतर पंधरा दिवसानंतर त्यांना संधी मिळते.
हां. जी, जी. हो. जी.
भाद भाद्रपद के महीने में बच्चे होना शुभ है या नहीं है? <laughs> भाद्रपद के महीने में बच्चे होते हैं कि नहीं होते हैं, सोचना चाहिए। जैसे भाद्रपद में, यानी भादों में जिसको आप हिंदी में कहते हैं, भादों में किसी की डिलीवरी का टाइम आएगा कि नहीं आएगा? नौ महीने किसी के होंगे कि नहीं होंगे?
जी जी
होंगे। अगर होंगे तो ये भगवान के ही करे हुए हो रहे हैं ना, तो भगवान के करे हुए हैं तो फिर ये अशुभ कैसे होंगे? तो ये कहाँ से हम लोगों ने पता नहीं ये मिथ बना बना के रखे हुए हैं। हिंदू धर्म, you know, let's be sure, Hindu dharma is not one of the scientist scientific dharma, it is the only scientific dharma in this world. एकमेव विश्व में वैज्ञानिक धर्म जो है वो हिंदू धर्म है। वो अलग है कि वो विज्ञान जो हमारे ऋषियों ने लिखा वो हमको अभी हमारी पंचेंद्रियों में समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। सौ साल पहले चले जाइए क्या, पचास साल पहले चले जाइए, तो कोई मानता था क्या कि यहाँ पर एक इंसान बैठा है और यूं करके बात कर रहा है और दिल्ली में उधर से बात हो रही है?
जी
नहीं मानता था ना। पचास साल पहले किसी को पता ही नहीं था मोबाइल नाम की जैसी चीज़ होगी ना। सौ साल पहले चले जाए तो कोई मानता होगा कि, कि वो चांद के ऊपर जाएंगे ऐसे? नहीं मानता था। तो वो you know सो ये कोई भाद्रपद में कोई बच्चा, सब बच्चे श्री कृष्ण के अवतार भी भाद्रपद में होते थे, कोई ऐसा कुछ नहीं है। और कोई चीज़ है क्या आप देख लीजिए।
नहीं, इनके दो ही था कि भादों के महीने में डिलीवरी शुभ नहीं होती और ये एक सपने के बारे में। अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे सर। हेमलता ठाकुर जी का प्रश्न है, इनका सातवां महीना ये पुणे महाराष्ट्र से है। आ, सर इनका प्रश्न वीडियो फॉर्म में है।
Shri Ram.
Sir video please.
नमस्ते सर, मैं हेमलता ठाकुर पुणे से बात कर रही हूँ। मेरी ट्विंस प्रेगनेंसी है और अभी मेरा सेवन मंथ चल रहा है। मेरा ये सवाल है, जब भी मैं भगवान की आरती करती हूँ या कोई भजन सुनती हूँ तो मेरे दोनों बेबीज़ बहुत ज़्यादा एक्टिविटी करते हैं, तो उन्हें ये सब अच्छा लगता है या फिर घंटी की आवाज़ और म्यूज़िक के कारण उन्हें कोई परेशानी हो रही हो? प्लीज़ आप मार्गदर्शन करें। Thank you.
क्या नाम है सर?
बेबी के आ, हेमलता ठाकुर।
प्रश्न वाचून द्या।
प्रश्न है इनसे कि सर जब भी मैं भगवान की आरती करती हूँ, भजन सुनती हूँ तो बेबी बहुत ज़्यादा एक्टिविटी करता है, तो उनको ये सब अच्छा लगता है या घंटी और म्यूजिक की आवाज़ से उन्हें कुछ परेशानी होती है बच्चों को?
उन्हें बहुत अच्छा लगता है। याद रखिए कि एक फिल्म थी पुरानी, दो कलियां, है ना, उसका गीत था कि बच्चे मन के सच्चे, वो अपने को अपने हर एक ने अपन ने बचपन में सुना है वो।
जी मन के सच्चे
उसमें एक लाइन आती थी कि जब तक इंसान बच्चा है तब तक समझो सच्चा है, ज्यों ज्यों उसकी उम्र बढ़े झूठ का उस पर मैल चढ़े।
तब तक क्या है।
यानी वो फिल्म में जिसने गीत लिखा वो क्या कहना चाह रहा है कि जब तक इंसान बच्चा है तब तक समझो सच्चा है। क्यों है सच्चा? वो गीतकार क्या सारे बच्चों से सर्वे कर चुका है क्या मिल मिल के कि तू भी सच्चा है क्या देखता हूँ, तू भी सच्चा है क्या देखता हूँ? नहीं। कारण ये है कि प्रकृति, मतलब एक बात सोचो, क्या नाम है, रेखा नहीं, ना हेमलता, एक बात सोचो बेटा कि जब तुम कहीं, अगर तुम कहीं हिमालय में कभी गई होंगी, मुझे पता नहीं है, कभी जंगल ऐसा बिल्कुल सुंदर बिल्कुल रम्य वातावरण में, तो तुम्हें देखना बहुत शांतता लगेगी।
ह्यांचं नाव हेमलता।
वहाँ अपने को क्रोध कम हो जाता है, वहाँ अपने को कटुता कम हो जाती है अपने मन की। क्यों होती है? क्योंकि ये जो प्रकृति है ना, ये और छोटे बच्चे जिस जन, ये ईश्वर का सबसे अनकंटेमिनेटेड फॉर्म है। मतलब ईश्वर तो कंटेमिनेट हो ही नहीं सकते प्रकृति का। तो ये चीज अभी उसको मन की वो जो काम क्रोध मोह माया लोभ ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन भूख और प्यास उसको आ चुकी है। तो रिलेटिवली हम जब किसी शिशु को देखते हैं ना, तो वो शिशु सबसे भगवान का भी शुद्ध स्वरूप है। अभी उसमें काम है क्या? नहीं है। लोभ है क्या? नहीं है। अहंकार मद कुछ है क्या? नहीं। अहम नहीं, कुछ नहीं। कटुता किसी के प्रति नहीं। तो इसीलिए क्या होता है, वो जो शिशु का श्रेय अभी जो है ना, वो ईश्वर का अंश सबसे श्रेष्ठ स्वरूप में अभी अभी उसको कंटेमिनेट नहीं हुआ है वो। अब वो जो तुम्हारे गर्भ में है ना बेटा, उसको जब वो ईश्वर का अंश, जब हम अपने जैसे को देखते हैं ना, तो हम खुश हो जाते हैं। मान लो मैं तुम्हें, तुम ऐसे देश में तुम्हें उतार दूं, तुम आप कल सुबह उठे हो या खो जाओ कहीं मान लो, और ऐसे देश में खो गई हो जहां पे सब सब गोरे हैं या सब अश्वेत हैं। अब तुम ढूंढ पागलों से तुमको समझ में नहीं आ रहा मैं कहाँ आ गई और ऐसा ऐसा ये वो, तुम अब घूम रही हो कुछ, अब तुम पैसे हैं तुम्हारे पास, तो समझ में नहीं आ रहा है कि जैसे मैं कहाँ गए कहाँ गए सब लोग, ऐसा ऐसा मान लो ऐसा कुछ। अब उतनी देर में तुम्हें भारतीय कोई दिख जाए,
जी
है ना, गंध लगाया हुआ, त्रिपुंड लगाया हुआ, शिखा है मान लो, है ना, कोई ऐसा ये धोती या कोई मंदिर दिख जाए उसमें वो है, तो तुम एकदम उसकी तरफ दौड़ोगे कि नहीं, क्योंकि वो तुम्हारे जैसा तुम्हें लगा। तो ईश्वर का श्रेष्ठ अंश भी ईश्वरीम सर्वभूतानाम हृदयेषु अर्जुन तिष्ठति के हिसाब से, वो शिशु को जैसे ही भगवान की चीजें होती है तो वो शिशु अपने जै यही मैं यही तो हूं, वो उसको अपने जैसा, लेकिन वो अब उस स्तर से नीचे आ गया है थोड़ा, क्योंकि वो मनुष्य जन्म में आ चुका है ना, अब उसको भूख और प्यास है, लेकिन वो ईश्वर का अंश तो है। तो हमको याद कम है। याद रखो, अर्जुन को भगवान ने, ये बंद कर दो, अर्जुन को श्री भगवान ने महाभारत में कहा कि अर्जुन तुझ में और मुझ में अंतर सिर्फ ये है कि तुझे याद नहीं कि तू इसके पहले भी जन्मा है और इसके बाद में भी जन्मेगा। ये जितने दिख रहे हैं इन सबको याद नहीं है, मुझे याद है। तो इसीलिए उस शिशु को याद है बेटा। तुमको और मेरे को उम्र बढ़ने के साथ साथ लोगों के प्रति कटुता, क्रोध, काम, अहंकार, इन्होंने ऐसा नहीं किया, मेरे जीवन में दुखी दुखे, ये सब चीजें आ गई है। तो हम उसको भूल गए जो हम हैं, और उसको ये याद है जो वो है। तो इसलिए उससे मत डरो। शंख की ध्वनि हर हिंदू के घर पे होना चाहिए आदर्श रूप से। तुम्हें नहीं करना शंख ध्वनि। शंख ध्वनि जिस घर में होती है उस घर से निगेटिविटी वैसे ही दूर रहती है। हमारे शास्त्रों का वचन है इसके ऊपर। तो इसीलिए ये सब चीजें, शंख। अच्छा एक बात बताओ, हम तुम लोगों से पूछते हैं, हिमालय में तुम कहीं गए हुए हो, अब पता नहीं गए हो कि नहीं कभी, लेकिन जहाँ देवतात्मा हिमालय, हिमालय में जाओ, एक शांत मंदिर है, है ना, और तुम कहीं बैठे हुए हो ऐसे, मैंने हिमालय के वहाँ पे कहीं चाय वाय की कुछ टापरी है, वहाँ पे रुके हो, चाय पी रहे हो, और थोड़ी दूर से हिमालय के मंदिर में किसी ने ऐसा घंटा बजाया। अब वो घंटे की आवाज़ गूंजती है हिमालय, किसी ने टन, मुझे सोच के बताना, उसकी जगह अगर कोई डी जे पे सॉन्ग बजाता तो तुम्हें क्या लगता? श्रेष्ठ शांत वातावरण में भी कोई ऐसा करता है, और वही घंटे की भी आवाज है, लेकिन उस समय तुम्हें क्या लगता है? उससे तुम्हारी शांतता में खलल नहीं पड़ता। देखो, है ना, हमारे सारी चीजें सोच के बनाई हुई है। हमारे सारे भारतीय वाद्य ये आड़े होते थे। आप देखो बांसुरी ये आड़ी है, है ना, सितार ये आड़ा बजाया जाता था, रुद्रवीणा आड़ी बजाई जाती थी। आप बोलोगे तबला, तबला भारतीय वाद्य नहीं है, मृदंग भारतीय वाद्य है। इसलिए शास्त्रों में कहीं पे भी तबले का उल्लेख नहीं है, मृदंग का उल्लेख है, है ना। लेकिन मुगल आक्रमण के बाद में जब आक्रमण हुआ अपने भारत पर विधर्मियों का, म्लेच्छ जाति का, तो भारतीय वाद्य जो थे उनके वो एनर्जेटिक वाद्य थे, वो लॉन्जिट्यूडनल वेव्स क्रिएट करते थे, तो उसको तोड़ने के लिए हर वाद्य को वर्टिकल कर दिया गया। इसीलिए मृदंग को दो हिस्सों में करके तबला बना दिया गया, खड़ा वाद्य कर दिया गया। हम सिर्फ ये समझा रहे हैं कि भारतीय वाद्य, तुम एक और हम आपको उदाहरण देते हैं, हमारा हिंदू धर्म वैज्ञानिक है, लेकिन हर जगह है, जिस गली में चले जाएंगे सोचते हुए है। कभी सोच के देखना कि सबसे कर्णप्रिय वाद्य वो पता है क्या है? हमें ऐसा लगता है, हर एक का अपना उदाहरण हो सकता है, बांसुरी। बांसुरी आप सोच के देखो, कर्कश होती ही नहीं है। सुबह के समय कोई बांसुरी पे राग आप अपने उस पे लगा दो, सुंदर राग, शांत बजती रहेगी। लेकिन उसी की जगह आप गिटार देखना, धै धै धै, श्री राम जय राम जय जय राम। कृष्ण ने बांसुरी अपने अधरों पर ली और सारी गौएं क्या, हिरण क्या, बाघ क्या, कटुता भूल के कोई हम सब वो एक ही लय में थे। तो इसलिए भारतीय वाद्य ये तो श्रेष्ठ है, शिशु को अपना स्वरूप याद आता है।
धन्यवाद सर।
श्री राम जय।
<laughs> अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे सर। भावना अग्रवाल जी, इनका छठवां महीना और ये इंदौर से हैं। इनका कहना है, नमस्ते सर, मेरा छठवां महीना अभी शुरू ही हुआ है। कृष्णा कमिंग के द्वारा कृष्णा कमिंग के द्वारा और बाकी लोगों द्वारा भी मैंने गर्भ संवाद को इम्पोर्टेंट बताया गया है, किंतु मैं चाहकर भी गर्भ संवाद नहीं कर पाती हूँ और थोड़ा बहुत करती भी हूँ तो वह मन ही मन में कर पाती हूँ, आवाज़ निकाल के नहीं। क्या मेरी इस कमी की वजह से मेरे और मेरे शिशु के बॉन्ड पे असर पड़ेगा?
Shri Ram जय राम जय जय Ram. An apple a day keeps doctor away, ऐसा कोई कहावत है ना कि रोज है ना अंग्रेजों में कि एक सेव फल रोज खाओ तो डॉक्टर दूर रहता है।
जी। एक एक सेव खाए जी।
तो फिर इसको कोई ये अगर उससे पूछे अगला कोई प्रश्न कि अगर सेव फल नहीं खाया तो डॉक्टर रोज पास आएगा क्या? तो ऐसा नहीं रहता। बहुत गर्भ संवाद, इसको अब इसको अब देखो कितना आश्चर्य है। पूरा वेस्टर्न मेडिकल साइंस अब हमारी एक एक चीज को धीरे धीरे कर करके टिक लगाते चले जा रहा है।
जी।
पूरा वेस्टर्न मेडिकल साइंस। ये लोग हाथ मिलाते थे, हम हाथ जोड़ते थे। कोविड में सबने कहा हाथ ही जोड़ो। <laughs> हम लोग चप्पल घर के बाहर निकालने, जूते बाहर निकालने के आदि, ये घर में भी जूतों के अंदर ही चलते हैं, इनको थोड़ी घर पर कोई लेना देना, इनको तो घर में भी जूतों में ही रहते थे तो चप्पल में। कोविड में इन लोगों ने कहा जूते चप्पल बाहर निकाल के आओ, है ना। और हमने लोगों को कहा कि हम जैसे हम श्री राम जय राम जय जय राम, हिंदू धर्म में ही पहले ये परंपरा थी, ब्राह्मणों में तो थी ही, कि घर के आंगन में बाल्टी रखी जाती थी पानी के।
जी।
आपको याद है पहले? क्योंकि घर के आने के पहले अपने को हाथ पैर धो के अंदर आना है।
बाएं हाथ पे।
अब ये लोग कह रहे हैं, ये इन्होंने थोड़ी दिया अपने को, है ना। अभी आपका जो प्रश्न है वो ये है कि गर्भ संवाद, all the medical, now the medical science completely in unison, they are reciting it like anything that yes it's true कि मां का सिर्फ, you know one thing, the only voice, you know the the child in the womb recognize that of a mother, वो सिर्फ उसके मां की है। बच्चा गर्भ के अंदर जिस एक मनुष्य की आवाज को आइडेंटिफाई करता है वो मां की है। तो इसीलिए मन के अंदर अगर आप बोलेंगी ना तो वो आवाज बच्चा रिकॉग्नाइज कैसे करेगा, इसलिए करना चाहिए वो। एक शिष्य, अरे एक सोचो, चौबीस घंटे हैं अपने पास जिंदगी में, अपने जिंदगी की सबसे बड़ी नेमत अपने गर्भ में पल रही है। अब भावना उसके लिए अपने पास चौबीस मिनट तो छोड़ो, चार मिनट भी नहीं है क्या बात करने को? सोचो थोड़ी देर के लिए। अरे एक बच्चे को, हमने अपनी पत्नी को, जब हमारा पहली हमारी बेटी हुई, हमने उनसे कहा कि देख, किसी बच्चे को कैडबरीज चॉकलेट बहुत अच्छी लगती है, हाँ, आइसक्रीम अच्छी लगती है, हाँ, थोड़ा बच्चा बड़ा हो जाए तो उसको नाइकी के शू दिलाए, हाँ, सब ये सब चीज़ें। बच्चे को कह के देखो कि तेरे को ये दे देंगे, माँ नहीं, माँ नहीं रहेगी, तो बच्चा बोलेगा रहने दो फिर माँ चाहिए। ये बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है, बच्चों को आप चाहिए। इसीलिए जो बच्चे को माँ अवेलेबल नहीं रहे रही, फिर बच्चा है ना दूसरी तरफ जाता है, फिर उसका बॉन्ड कमज़ोर होता है। हम संकेत करेंगे कि चौबीस घंटों में चार मिनट भी अगर आप अपने बच्चे को अभी नहीं दे सकती हैं, और कोई दुनिया का कोई कृष्णा कमिंग के गर्भ संवाद को कोई पी डी एफ पढ़ के बोलने की जरूरत मुझे नहीं लगता है, वो तो आपकी सहायता के लिए है। जो मन की अच्छी भावनाएं आ रही हो उसे शेयर करो। उसको आपने नाम देना है सोनू, मोनू, टोनू, बिट्टू, जो मन में देना है उससे बात करो। लेकिन तप, हमारे हिंदू धर्म में कुछ शब्द ऐसे हैं जिसका उल्टा करो तो एकदम उल्टा शब्द अर्थ हो जाता है। तप नहीं करोगी तो तप का उल्टा पत होगा, पतन होगा। रोज नियम पूर्वक आप सभी लोग अपने शिशु के लिए गर्भ संस्कार की जितनी विधा कर सकते हैं, जितना अपने को कृष्ण करना, वो तप है। नहीं करोगे तो पतन है, है ना। और ये तो ऐसा इन्वेस्टमेंट है जो जिंदगी भर फल देगा। करना चाहिए बेटा अपने को। हो क्या परिस्थिति तुम्हारे साथ ऐसी है कि गर्भ संवाद नहीं कर सकती, हमें पता नहीं, पर करना चाहिए और आवाज के साथ करना चाहिए।
जी बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपको आपके प्रश्न का उत्तर अवश्य मिल गया होगा, है ना।
श्री राम
अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे सर। अगला प्रश्न अदिति जी का है, इनका सातवां महीना है, ये नई दिल्ली से हैं। इनका प्रश्न भी सर वीडियो फॉर्म में है। Sir video please.
नमस्ते गुरुजी, मैं कृष्णा कमिंग टीम और आपका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ जो मुझे इतना अच्छा प्लेटफॉर्म मिला जिसमें मैंने बहुत कुछ सीखा, समझा और करा भी। मैं मेरा नाम अदिति है, मैं दिल्ली से हूँ और मेरा सातवां महीना चल रहा है। गुरुजी, पहला सवाल ये है कि मेरी शादी को चार साल हो गए हैं और मेरी मैं बहुत बीमार रहती हूँ। अब थोड़ा ठीक है, बट फिर भी मैं बीमार रहती हूँ। मेरी प्रेगनेंसी में भी बहुत सारी सोनोग्राफी हुई है, कभी कुछ कभी कुछ। इससे मेरे बच्चे को तो असर नहीं पड़ेगा ज़्यादा सोनोग्राफी से? पहला सवाल मेरा ये है। दूसरा सवाल ये है कि मेरे पति भी के साथ भी कभी कुछ कभी कुछ लगा ही रहता है, हम दोनों ही कभी कुछ कभी कुछ लगा ही रहता है। तो मैं चाहती हूँ कि मेरे बच्चे पे इसका, मेरा बच्चा स्वस्थ रहे और हम दोनों भी स्वस्थ रहें, कि जिससे हम उसको अच्छी परवरिश, अच्छा स्वास्थ्य और सब कुछ दे सकें। आप इसके लिए हमें बताइए कि हम क्या कर सकें जिससे कि मेरे घर में सुख समृद्धि और स्वास्थ्य सबका ठीक रहे, मैं भी ठीक रहूँ, मेरा पति भी, और आने वाला जो शिशु है वो भी ठीक रहे, उसका भी स्वास्थ्य हमेशा ठीक रहे, उसका जितने भी ग्रह हैं वो सब मजबूत रहें। गुरुजी मुझे मार्गदर्शन दीजिए कि मैं क्या कर सकती हूँ। धन्यवाद आपका बहुत बहुत।
क्या आप प्रेग्नेंट हैं और जन्म से ही अपने होने वाले शिशु को शांत, बुद्धिमान और संस्कारित बनाना चाहती हैं? तो आज ही कृष्णा कमिंग garbh sanskar app पर प्रोफेसर विपिन जोशी की फ्री गर्भ संस्कार क्लास जरूर अटेंड करें। इस क्लास को अटेंड करके भारत और विदेश से हजारों प्रेग्नेंट महिलाओं ने अपनी जिंदगी बदली और इच्छा अनुसार शिशु को जन्म दिया। तो अभी डाउनलोड करें कृष्णा कमिंग garbh sanskar app और अटेंड करें free demo class. Link in description.
Aditi, आप जैसे ही कैमरे पे आई थी तो ही मुझे सारी समस्या समझ में आ गई थी। श्री राम जय राम जय जय राम।
श्री राम। कोणता महीना सातवां है क्या?
सातवां महीना सर।
नहीं नहीं, <laughs> हम रुके हैं इसका अर्थ कोई तुम टेंशन मत लो। हम ये सोचते रहते हैं कि किस दिशा में जाना सही रहेगा और किस दिशा में किसी को भेजना चाहिए। अदिति स्थिति, श्री राम जय राम जय जय राम। वर्ण काय माहिती आहे का?
नाही सर, हे काहीच नाही सांगितलं, नाही
वर्ण नाही लिहिलं तिने, सरनेम नाही लिहिलं ना?
नाही दिलं त्यांनी, दिलंच नाही।
अदिति कुछ प्रश्न है, वो प्रश्न अभी कैमरे पे पूछना सही नहीं है। एक कभी हम तीन चार दिन के अंदर तुम तुम्हें कॉल आएगा और अलग से तुम तुम्हारे साथ बैठ के कोई कुछ प्रश्न पूछ लेंगे। वो प्रश्न पूछना जरूरी है उसके पहले वो हो जाएगा। उसके बाद तुम्हें निश्चित रूप से तुम्हारे पूरे परिवार को ही जो है वो कुछ चीज़ों की आवश्यकता है। कितनी चीज़ें अपना परिवार, अब हम इसलिए सोच रहे थे इतनी देर तक क्योंकि हमें लगा अभी दो महीने प्रेगनेंसी में है तो वो दो महीने तक करें हम या दो महीने के बाद करें, है ना। श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम। परिवार में स्थिरता नहीं है, परिवार में उठापटक चलती रहती है, परिवार में आर्थिक रूप से भी असमानता है, मन विच्छिन्न रहता है, मन संतोष संतोष नहीं रहता लोगों के मन में, वो सब चीज़ें हैं। और उसका कारण हमको सत्तर प्रतिशत तो समझ में आ रहा है वो, पर ज्योतिष की दृष्टि से ही उसको समझना वैज्ञानिक है। तो इसीलिए वही प्रकार श्रेष्ठ है इन चीज़ों में, ताकि कोई परमानेंट, ताकि जैसे उदाहरण के तौर पे कोई मरीज अगर डॉक्टर के पास जाता है, उसको कुछ व्याधि है, तो डॉक्टर उसको टेस्ट कराने को जो बोलता है, तो टेस्ट तब कराने को इसलिए वो इसलिए नहीं बोलता कि उसको समझ में नहीं आ रहा, वो इसलिए बोलता है ताकि वो कंफर्म करना चाहता है, क्योंकि जो कंफर्मेटिव टेस्ट के बाद में आएगी व्याधि उसी पे ही इलाज करना ज़्यादा सही है। श्री राम जय राम जय जय राम। <laughs> हमें कई बार अपने को रोकना पड़ता है, प्रेगनेंसी संबंधित नहीं है। अब हम सिर्फ ये सोच रहे हैं कि दो महीने रुकवाएं तुम्हें या जल्दी करवा लें।
वो निगेटिविटी है बेटा, वो ऋणात्मकता है, वो पहले के पूर्वजों के श्राप से भी हो सकता है। क्या कहें अभी इस समय हम तुम्हें कैसे कहेंगे ये सब चीज़ें, लेकिन हम इसलिए चाह रहे हैं कि तुम वो कुछ प्रश्नों के जवाब हो जाएंगे तो उसके बाद में हम ज़्यादा बेहतर रूप से उसका सोल्यूशन दे पाएंगे। अच्छी चीज़ क्या है? <laughs> अच्छी चीज़ ये है कि कि भगवान करुणा के सागर हैं। और अच्छी चीज़ ये है कि जब पता पड़ जाए कि घुटने में दर्द इसीलिए है क्योंकि उम्र पैंतालीस पार हो गई है और कैल्शियम की कमी थी, तो कैल्शियम की गोली खा लो। तो कैल्शियम की गोली खाते रहेंगे, बी ट्वेल्व डी को बैलेंस रखेंगे तो घुटने का दर्द गायब हो जाएगा। तो व्याधि है ये तो हंड्रेड परसेंट है। अब वो व्याधि क्या है ये भी हमें सत्तर प्रतिशत समझ में आ रहा है, पर वो हमको तीस प्रतिशत कंफर्मेटिव करना पड़ेगा। अब ये बैठे हैं श्री राम जय राम जय जय राम। अब हम लोगों के, अब भगवान की दया है, जब तक रख रहा है तब तक है, और वो चेहरे देख के हमें बहुत कुछ समझ में आ जाता है। आपको आश्चर्य होगा, हमारे ऑफिस पे ऐसा कोई जा रहा हो सामने से, बस निकल रहा हो और हम कुछ काम कर रहे हो मान लो लैपटॉप पे, और हम एकदम यूं देखते हैं उसको, बोलते हैं एक मिनट रुको, आज कुछ हुआ है क्या? वो बोलते नहीं नहीं आज कुछ हुआ है घर। इतना पूछते हैं और रोना शुरू कर देते हैं कि हाँ सर। अब ये स्थिति थी, <laughs> एक बीमारी हो गई है, तो आप चिंता मत करो, मैं जब तेरा सारथी क्या चिंता की बात, मैं झेलूंगा वक्ष पर हर पहला आघात। आघात होगा तो हम करेंगे उसको, लेकिन हमारे को सिर्फ एक चिंता है बेटा कि हम दो महीने रुके हैं, जल्दी करवाएं, है ना। गर्भ संस्कार विधा से हम जुड़े हुए हैं, तो भगवान श्री कृष्ण हैं, उन्होंने गोवर्धन पर्वत चीटी उंगली पे उठा लिया, तो ये कहाँ है। लेकिन भगवान करुणा के सागर हैं, तो दो तीन दिन में, चार दिन में आपको कॉल आएगा, है ना, वो कुछ प्रश्न पूछेंगे, उसका निदान अपन करेंगे, चिंता मत करो। फूल होंगे शूल सारे, मित्र होंगे सब विरोधक, एक दिन सारे कांटे फूल में बदलेंगे, लेकिन कुछ उपाय अपने को ज्योतिष की दृष्टि से कराने पड़ेंगे। मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ। <laughs> मैं जब आप लोगों को ऐसा कहता हूँ तो आप इसको ऐसा तो नहीं समझते हो कि विपिन सर सोच रहे हैं डेढ़ दो साल हो गए मेरे ऊपर इतना प्रेशर है, ये आप सब हो सकता है कुछ लोग नौ महीने जुड़े वो भी जानते हो, वो ज्योतिष प्रारंभ भी नहीं हो पा रहा है।
सही बात है सर।
<laughs> नहीं तो मुझे क्या था, मैं मैं कमाने के लिए नहीं कर रहा। हाँ मैं मतलब आप लोगों के सब, आप सब बड़े लोग हो, आप सबकी शुभकामना इतनी है कि मतलब मेरे पास बहुत है, तो वो भगवान की कृपा है और आई आई वडिलांचा आशीर्वाद देते तो। लेकिन उससे अगर किसी ज्योतिष प्योर साइंस है, आपको ज़रूरत है, आपके पूरे परिवार को ज़रूरत है। उस घर के अंदर भी ऋणात्मकता है जहाँ पे आप हैं, पूर्वजों की तरफ से भी कुछ है, पर वो ज्योतिष की मैथमेटिकल दृष्टि से प्रमाणित हो जाएगा तो सॉल्यूशन ज़्यादा करने में हमें भी अच्छा लगेगा।
धन्यवाद सर। मैं बिल्कुल हाँ, अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे सर।
श्री राम।
अगला प्रश्न है सर प्रीति तुषार साखरे जी का। इनका नौवां महीना है और ये नागपुर महाराष्ट्र से है। इनका प्रश्न है सर, पांचवी की पूजा कैसे करते हैं, उसके लिए मुझे मार्गदर्शन चाहिए।
करंदीकर गुरुजींचा वीडियो यांना पाठवून द्या बनवून, है ना बेटा?
हो
मैं तुम्हें एक वीडियो बनवा के दे देता हूँ, है ना? वो हमारे संबंध में ही है, बाल संस्कार अभी वही कर रहे हैं, त्रिकाल संध्या वाले लोग हैं, तो वो आपको एक वीडियो में बता देंगे कि पांचवी, तो उसमें आपको बहुत चूंकि लेंथ पे हो जाएगा इस इस मैं आपको भी बोलूँगा उसमें आपको कितना याद रहेगा।
जी जी बिल्कुल सर। आ, एक प्रश्न बहुत अलग टाइप का है सर, आ, शालिनी रस्तोगी जी का है, सातवां महीना, अहमदनगर महाराष्ट्र से। नमस्कार सर, मेरे जीवन में दुख ही दुख है और दुख की अनुभूति तब कम होती है जब उससे बड़ा दुख आ जाता है। तो सर मेरे जीवन में इतने दुख क्यों हैं?
एक दिन एक इंसान मंदिर में गया और वो संयोगवश राम जी का ही मंदिर था, हम पहले भी बोल चुके होंगे। उसने बहुत शिकायत करी, ये ऐसे ही शिकायत थी, सारे दुख मेरी ज़िंदगी में दिए ऐसा वैसा, भगवान मैं मतलब अब त्रस्त हो गया हूँ, मेरा अब तेरे पे वैसे विश्वास हटने लगा, मतलब ये सब चीज़। वो दुनिया भर का एक घंटे तक शिकायत करता रहा, रोता रहा, गाता रहा। सब बाहर आया, जब बाहर आया थोड़ा आगे बढ़ा, अंधेरा था मंदिर के बाहर, थोड़ा गांव का व्यक्ति होगा कोई, पीछे से आवाज आई कि भैया, पीछे मुड़ के देखा तो हनुमान जी खड़े थे। <laughs> श्री राम जय राम जय। बोले वो अंदर आपने एप्लीकेशन रखी थी कि सारे दुखी दुखी मेरी ज़िंदगी में, वो आपकी एप्लीकेशन थी? बोले हाँ। वो एक घंटे तक जो आपने जो है मंदिर में करा वो आपने करा। तो हनुमान जी बोले मैं भी एक एप्लीकेशन लेके आया हूँ। क्या? बोले जिनके मंदिर में आप गए थे उनकी ज़िंदगी में क्या क्या हुआ, ये खोली इतनी सारी।
जी।
तो ऐसा है बेटा, दुख हम पहले भी कह चुके हैं कि हरिर दुखानि भक्तेभ्यो हित बुद्ध्या करोति हि शस्त्र क्षाराग्नि कर्माणि स्वपुत्र से यथा पिता। तो इसीलिए मनुस्मृति कहती, स्मृति में भी लिखा यही है कि हरि दुख इसलिए देता है क्योंकि वो हरिर दुखानि भक्तेभ्यो हित बुद्ध्या करोति, हमारी हित बुद्धि के लिए। क्यों? क्योंकि दुख में मनुष्य ईश्वर के ज्यादा करीब जाता है। सोचना कभी, जब सब सही चल रहा हो जिंदगी में तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, नहीं। जब सही सब सही चलता हो तब हम कश्मीर घूमते हैं, लंदन घूमते हैं। दुख में कोई इंसान थोड़ी जाता है लंदन घूमने।
जी। नहीं।
दुख आता है तो इंसान मंदिर की तरफ दौड़ता है, ज्योतिष की तरफ दौड़ता है। भगवान जब ये देखता है कि इस इंसान के पूर्व जन्मों के कर्म सही नहीं थे, तो इस जन्म में इसको जितना मेरे करीब लाकर मे, मेरी आराधना करेगा, मुझसे जुड़ेगा, मेरे लिए समर्पित हो जाएगा। ये जो जग है ये मेरा संबंध नहीं है, मेरा सिर्फ उससे संबंध है। ये धीरे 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 करते करते इस भावना तक पहुंचेगा, तब वो पिछले जन्मों के अपने उन चीजों से मुक्त हो जाएगा और भगवान उसको मोक्ष प्रदान करना चाहता है। तो भगवान जिसको अपने करीब लाना चाहता है उसको दुख देता है, याद रखना, है ना। और वो वैसा ही है जैसे शस्त्र क्षाराग्नि कर्माणि। आज भी डॉक्टर इन तीन चीजों से इलाज करते हैं, शस्त्र सर्जरी, क्षार केमिकल्स दवाइयां, और कर्माणि कर्म से फिजियोथेरेपी। फिजियोथेरेपी क्या है? वो न तो शस्त्र है न क्षार है।
जी।
तो जैसे तीन चीजों से ही डॉक्टर इलाज करते, सोचिए हजारों साल पहले आपके पूर्वजों ने लिख दिया कि इन तीन तरीकों से इलाज होगा <laughs> जिंदगी में हमेशा। तो भगवान जैसे पिता अपने पुत्र को इन तीन चीजों से ही कर सकता है ठीक, तो भगवान के भी ये शस्त्र हैं, क्षार हैं, कर्म है कि तुम्हारे पूर्व जन्मों के कर्म सही नहीं थे, अब इस जन्म में भी तुम मेरे से करीब अगर नहीं आए तो तुमको वो चौरासी लाख योनियों के फेरे में पड़ना पड़ जाएगा। मेरे करीब आओ। और भगवान के करीब लाने का तरीका भगवान को दुख पता है। श्री राम जय राम जय जय राम। तो इसीलिए, और उसमें हमेशा अपना संबल धर्म के साथ रखना चाहिए। कैसे? हमें हमेशा देखना चाहिए कि हम भगवान के मंदिर में, राम जी के मंदिर में जाते हैं तो हमको सोचना शुरू करना चाहिए कि भगवान कितने दुख आपके जीवन में रहे, कितने दुख। आप सोचो श्री कृष्ण भगवान के जीवन में कितने दुख, कितने दुख, कितने दुख।
जी।
हम हमेशा लोगों को कहते हैं तुम्हारा बच्चा होगा तो तुम अपने हॉस्पिटल में पहले से रूम देख के आते हो। आजकल तो ते होतच ना सगळ्यांकडेच कि पहले से वो नर्सिंग होम में देख के आते हैं कि ये रूम वो रूम, उसकी बुकिंग होती है।
ओ।
और श्री कृष्ण भगवान ने जेल में बुकिंग कराई थी उनकी मम्मी ने। सोचो आप, आपका बच्चा होगा तो जैसी होगा निकाल के वो बधाई हो, ये हुआ ना वो हुआ है, और उसको वो जो वो लाइट में रखते हैं आजकल, वो है ना वो एक ऐसा वो एक ऐसा क्या रहता है वो सर ते असतं त्यांच्याजवळ, ते लाईटमध्ये ठेवतात, क्योंकि बच्चों को जैसे जन्म होता है तो ठंड लगती है, उसको तेला गुंडाळून म्हणजे उसको लपेट के उसको लाइट में रखते हैं, उसको चमचे से दूध पिलाते हैं, है ना।
अच्छा। हम्म। हाँ।
और श्री कृष्ण भगवान जैसे ही जन्म हुआ तो बरसते हुए पानी में यमुना के अंदर से निकल रहे हैं, टोकरी के अंदर रख के ऊपर से पानी गिर रहा है। आप सोचो, जिस जमाने में राजपुत्र होने थे उस जमाने में वो भैंसों के पीछे और सॉरी गायों के पीछे जो जंगल में घूमते थे, ये ले अपनी लकुटी कंबलिया, तूने बहुत ही नाच नचाए हो, है जी।
जी सर। जी।
वो वो अखिल अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक थे और माँ उनको ऐसा करके देती थी दो। सोचो आप, सोचो जिस जमाने में उन आपके बच्चों को स्कूल्स मिलेंगे बेहतरीन, ये कॉन्वेंट स्कूल ना वो इंटरनेशनल स्कूल, श्री कृष्ण भगवान को उस जमाने में क्या करना पड़ा आप कल्पना करो। शेण सारवायचे, कितना दुख। मृत्यु कैसे हुई? बहेलिए के तीर से, पक्षी पकड़ने वाले के तीर से मृत्यु, ये भगवान की मृत्यु होती है क्या? कितना कष्ट। राम जी के जीवन में कष्टों की सीमा आप सोच सकते हो। हम लोगों को हमेशा कहते हैं, और आप सब लोग अपने अपने ये जो फेसबुक और व्हाट्सएप और क्या होता है इंस्टाग्राम, उस सब पे डाला करो कि प्रेम का वास्तविक स्मारक ये कोई ताजमहल है क्या? काहीतरी गोष्ट, ये राम सेतु है। सोचो, एक मनुष्य राजा होके भी, लेकिन वो तापस वेश में अयोध्या श्रीलंका चला गया पैदल, दो हजार ढाई हजार किलोमीटर पैदल चला गया जंगलों में से। उस जमाने के जंगल, आज के आज की कोई वो राहुल गांधी की यात्रा नहीं। श्री राम जय राम जय जय श्री राम जय राम, पॉलिटिकल एस्पिरेशन की यात्रा नहीं। सोचिए, वो इंसान ढाई हजार किलोमीटर श्री राम जय राम जय जय राम पैदल गया, समुद्र आया, समुद्र पार करा। तो राम सेतु वो, वो हमारे लिए प्रेम का, निश्चल प्रेम का प्रतीक, वो सोचिए। लेकिन सीता की प्राप्ति के बाद में भी सीता का त्याग करना पड़ा। कितना कष्ट जीवन में, चौदह वर्ष इतने कष्ट के, उसके बाद बड़ी मुश्किल से प्राप्त, फिर उस त्याग हो गया। तो इसलिए जीवन में कष्ट तो ये भगवान जब अवतरित होते हैं उनको भी सहने, लेकिन अपने को क्या सोचना चाहिए कि मुझे दुख ये होता है कि, कि ये ऐसे हैं, मुझे ये खुशी क्यों नहीं होती कि श्री कृष्ण मेरे हैं। तो जिस दिन मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों ने कोई के लिए दुख है, मेरे मेरे कर्मों को ध्यान से देखने के लिए दुख है कि वाकई में मेरे आज भी मेरे कर्म ऐसे तो नहीं है, मैं किसी का दिल दुखाने की बात तो नहीं बोलती हूँ, मैं किस मैं सबसे प्रेम करती हूँ, असं आपल्याला त्यासाठी दुःख है। दुःख सगळ्यांना है बेटा। श्री राम। आगे चलते हैं।
जी सर, धन्यवाद। अगला प्रश्न चलेंगे सर, ज्योतिर्मयी पांडा जी का है, इनकी डिलीवरी हो चुकी है, भुवनेश्वर उड़ीसा से है। नमस्कार विपिन सर, मेरे और मेरे हस्बैंड की तरफ से पूरी कृष्णा कमिंग टीम को, आ, उन्होंने ब्रैकेट में ये भी कहा है कि कैमरे के सामने और कैमरे के पीछे के भी सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।
So nice of you, thank you. <laughs> Shri Ram जय राम जय जय राम।
मेरा बच्चा थोड़ा बड़ा होने के बाद हम आपसे मिलने इंदौर, आपसे मिलाने उसको इंदौर जरूर आएंगे।
कहाँ से?
ये है सर भुवनेश्वर।
भुवनेश्वर से। जय जगन्नाथ।
हाँ, प्लीज़ मेरे जय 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 जगन्नाथ, प्लीज़ मेरे परिवार के ऊपर अपना आशीर्वाद बनाए रखें।
श्री राम जय राम जय श्री राम जय राम श्री राम
आ, मेरी प्रेगनेंसी में मेरे हस्बैंड ने मेरे लिए बहुत कुछ किया। डॉक्टर ने मुझे टोटल बेड रेस्ट के लिए कहा था, आ, तो उन्होंने कुकिंग, मार्केटिंग, वॉशिंग आदि सभी काम किए।
श्री राम, वाह, श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय।
कृष्णा कमिंग के में जो लाइव सेशन होते हैं इसी में सब ससुराल के बारे, अब इनका प्रश्न है सर कि कृष्णा कमिंग के जो लाइव सेशन होते हैं उसमें सब ससुराल वगैरह के बारे में बोलते हैं, लेकिन मेरी लाइफ में उल्टा है।
<laughs>
शॉर्ट में, बहुत शॉर्ट में उन्होंने बताया है कि मेरे माता पिता से लेकर सभी ने मेरे और मेरी बहन के बीच में भेदभाव किया और हर अच्छी चीज़ उसकी और बुरी मेरी रही। जिसके पास ज़्यादा पैसा वगैरह, मतलब ये सब चीज़ें उन्होंने कही कि ज़्यादा पैसा है माता पिता।
आप एग्जैक्टली पढ़िए। अच्छा, आपने उसको खुद नहीं, आपने उसको एब्रिज करा हुआ है।
जी नहीं नहीं, मैं वो पढ़ रहा हूँ इसमें से कि अच्छी चीज़ उसकी और बुरी मेरी।
अच्छा,
जिसके पास ज़्यादा पैसा है, माता पिता उसकी साइड है। ये मेरा सेकेंड I V F है। फर्स्ट आई वी एफ में पॉजिटिव आया था लेकिन नेगेटिव हो गया था, इसलिए अब डरती हूँ बताने के लिए सभी को घर पे। तो फर्स्ट आई वी एफ में भी एक भी बार वो लोग मुझे देखने नहीं आए। प्लीज़ आप मेरे बच्चे की सुरक्षा के लिए प्रार्थना कीजिए।
श्री राम। सबसे पहले तो पांडा जी आपको साधुवाद, अपने पत्नी के पीछे रॉक सॉलिड खड़े रहना, वाह बहुत बढ़िया। मतलब कुकिंग भी करी आपने, सब किया, सही बात है। एक लड़की अपना घर छोड़ के आ गई जिस घर में वो बचपन से बड़ी हुई है, वो बाबुल की गलियां छोड़ के आ गई, वो गुड़िया छोड़ के आ गई, वो झूले छोड़ के आ गई, वो माँ को छोड़ के आ गई, सहेलियों को छोड़ के आ गई आपके पीछे। एक दिन आप दोनों का विवाह हुआ, वो आ गई। अब उसको माँ का भी प्यार आपको देना है, पिता का भी प्रेम आपको देना है, पिता की सुरक्षा भी आपको देनी है, याद रखना। और आपने वो काम किया। ज्योतिर्मयी नाम है तिचं, ज्योतिर्मयी।
जी।
निरोप कसला माझा घेता, जेथे राघव तेथे सीता। जहाँ राघव है वहीं सीता है। तो जिसको अपने, अरे जिसको पति साथ हो, सीता जी ने श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम <laughs> काय श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम। <laughs> राम जी को वनवास हुआ, राम जी सीता जी को बताने गए कि आप यहीं रहिए, वन बहुत कंटक मार्ग है, बहुत कांटे हैं, बहुत हिंसक पशु हैं, राक्षस हैं, सब हैं, आप यहीं रहिए, सास ससुर की सेवा करिए। मतलब सीता जी ने कहा कि आप मेरे लिए ये जितनी ये जंगल जितने रहेंगे ना, वो सब मेरे लिए बड़े बड़े महलों के वातायन हो जाएंगे, बड़े बड़े पर्दे हो जाएंगे। जिस चट्टान पे आप बैठेंगे ना, वो चट्टान सिंहासन है। तो श्री राम, सीता जी ने कहने का सार ये था कि जहाँ आप है वहाँ मेरे लिए सब कुछ है, और जहाँ आप नहीं वहाँ मेरे लिए सब कुछ होते हुए भी शून्य है। तो ज्योतिर्मयी, सबसे अच्छी बात यह है बेटा कि तुम्हारे पति तुम्हारे साथ हैं, और यकीन मानो जिनके पति उनके साथ हैं, फिर जग भी अगर विरोध में है तो फिर हंस तो फिर तो चेहरे पे मुस्कुराहट है।
जी।
है ना, पहली बात। दूसरी बात, जीवन में कभी भी जो तुम्हारे साथ नहीं है अभी भी, जो परिवार के कोई दूसरे सदस्य या सास ससुर हो या कोई और हो या माता पिता हो, जो आपने बताया, हमेशा उनके एक बात याद रखना, उनके प्रति कटुता नहीं लाना। क्योंकि ईश्वर की कृपा से तुमको अगर ऐसे पति मिले हैं, ईश्वर की कृपा से तुम्हारा ये दूसरा प्रयत्न था, पहला वाला सफल हुआ या जो दूसरा सफल हुआ, कटुता मन में नहीं लाना। अपने को यही सोचना चाहिए कि एक दिन ऐसा आएगा जब सब समझ जाएंगे, सब प्रेम करेंगे। यही हम भगवान श्री जगन्नाथ से प्रार्थना कर सकते हैं। श्री राम। कई प्रश्न है अजून त्यांचा?
नहीं तिचं असं है कि मेरे को आशीर्वाद दीजिए, मुझे बहुत डिप्रेस हो गई है वो ऐसे तो।
श्री राम जय राम। अरे यार कैसी बात करते हो यार तुम लोग। कभी कभी हमें लगता है कि जिसका पति साथ है, बचे हुए लोग, हमें ऐसे भी बहुत केस आते हैं कि मेरे सास सास ससुर तो बहुत अच्छे हैं पर पति मुझसे बात तक नहीं करते। कितनी ये तक
<laughs> जी जी सर।
यहाँ उल्टा है, पति साथ में इतना उन्होंने साथ दिया, अरे बस इत, पति साथ है, बस खत्म हो गई बात। और बचे हुए लोग भी, तुम लोग उनके प्रेम की तलाश करते हो। अच्छी बात यह ज्योतिर्मयी कि तुम उनसे संपत्ति नहीं चाहती, तुम उनसे चाहती हो कि प्रेम, तुम प्रेम की प्यास में हो। तो भगवान उस प्रेम की प्यास को समझेंगे। इसी भगवान से हम प्रार्थना करेंगे कि फूल जल्दी से शूल फूल में बदले, है ना। लेकिन निगेटिविटी मन में नहीं रखना। सोमवार के बाद मंगलवार अलग होना चाहिए। और याद रखो, इस दुनिया में तुम्हें खुश करने का अगर अवलंबन तुम किसी और पर डालते हो तो तुम कभी खुश नहीं रह सकते। खुशियों के कारण खोजने पड़ते हैं, याद रखना। अगर तुम किसी दिन खो मतलब ये अगर खुशियों को पाने का सोचोगे, सबको कह रहे हैं, तो खुशियां कभी नहीं मिलेंगी। It's a fugitive gold. ये एक भया भयानक भगोड़ा स्वर्ण है, ये एक मृग मरीचिका है। जैसे रेगिस्तान में दूर देखो गर्मी के मौसम में तो ऐसा लगता है कि पानी है, लेकिन वहां जाओ तो पानी नहीं रहता। तो खुशियों को जो पाने का सोचता है वो कभी खुशियां नहीं पाता। खुशियों को जो खोज लेता है वो खुश रहता है। छोटी छोटी चीज़ों में खुशियां खोजो। अभी हम ये आपके सत्र दे रहे हैं, इस सत्र के पहले हम हमें हमारी पत्नी का कॉल आया। हमारी पत्नी ने हमसे कहा कि आज वो आपको लेने जाना है उनको एयरपोर्ट पे। हमने कहा, तो उन्होंने कहा फिर एक काम करना, आज जल्दी खत्म करना, अपनी आदत जैसा लंबा <laughs> श्री राम श्री राम जय राम जय जय राम, अपनी आदत जैसा लंबे लंबे उत्तर देके उनको भी भूखा रखते हो, और आप खाना खाने घर आ जाना, क्योंकि फिर उनको लाओगे तो देर हो जाएगी आपको खाना खाने में, तो रात को देर से खाना फिर वो होता है आपका। अब हम सोचिए इस चीज़ को कैसे हमने देखा, वाह हमारी पत्नी देखो हमारा कितना ध्यान रखती है, कि उनको लगता है कि खाना समय पे हो जाना चाहिए, उनका बहुत देर, क्योंकि हमारे दूसरे भी बहुत बिजनेसेस हैं तो रात को देर हो जाती है हमको घर जाने में, तो उनके मन में ऐसा कि नहीं वो फिर वो एयरपोर्ट जाएंगे, नौ पचास को फ्लाइट लैंड करेगी, फिर वो एयरपोर्ट के बाहर जब तक आएंगे ओवर टाइम, तो उनको ये छोटे से कॉल के अंदर से ये चीज़ निकाल के मन को प्रसन्न चित्त करना।
जी।
अच्छा, पत्नी अगर कॉल नहीं लगाती तो तो फिर दुखी हो जाना चाहिए था क्या? नहीं। फिर हमको ये सोचना, क्या सोचना चाहिए था? पत्नी को देखो कितना अपने बच्चों को इतना श्रेष्ठ वो लालन पालन कर रही है कि उनके लालन पालन में इतनी व्यस्त है, घर का कितना ध्यान रख रही है कि इतनी व्यस्त है कि उसको समय ही नहीं मिल पाता कॉल लगाने को। दोनों में खुश हो गए हम तो। और कोई इंसान अगर अपने आप को दुख ही देना चाहे तो वो तो दोनों में कुछ निकाल लेगा, दोनों में निकाल लेगा। तो इसीलिए खुशियों को अगर पाने के लिए सोचोगे तो खुशियां नहीं है, खुशियों को खोजने का प्रयत्न करो। तो ज्योतिर्मयी ये देखो कि पति है साथ में, बस।
धन्यवाद सर। ज्योतिर्मयी जी, आपको जरूर उत्तर मिल गया होगा और समाधान भी मिल गया होगा। अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे सर। गरिमा जोशी जी है, नौवां महीना है इनका, ये इंदौर से है और इनका प्रश्न सर वीडियो फॉर्म में है। Sir video please.
नमस्कार सर, माझं नाव गरिमा आकाश जोशी, मी इंदोरहून बोलत आहे. माझं सध्या नाईन्थ मंथ चालू आहे. सर्वप्रथम माझ्या गर्भावस्थेला उत्तम आणि आनंदी बनवण्याबद्दल संपूर्ण कृष्णा कमिंग टीमचा, विशेष करून आपला मनापासून खूप खूप आभार. ही माझी फर्स्ट pregnancy आहे, जिला मी कृष्णा कमिंग सोबत खूप एन्जॉय करत आहे. माझी pregnancy आता शेवटल्या टप्प्यावर आहे. आमचा बाळ सुखरूप या जगात यावं हीच आमची इच्छा. कृपया आपला आस आशीर्वाद असू द्या. तुमचे वचन सतत आमचं मार्गदर्शन करत आले आहेत. तसंच माझ्या मनात एक प्रश्न आहे, जसं आपल्या शास्त्रांमध्ये गर्भावस्थेच्या काळासाठी स्त्रियांना काही दिशानिर्देश दिले गेले आहेत, तसंच डिलिव्हरी नंतरच्या काळात स्त्रियांसाठी व बाळासाठी काही दिशानिर्देश दिले गेले आहेत का? यावर कृपया मार्गदर्शन करावा. तुमचा खूप खूप धन्यवाद.
अगर आप भी एक शांत मना, बुद्धिमान और संस्कारित शिशु को जन्म देना चाहती हैं तो बिना देरी किए अभी कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार ऐप डाउनलोड कीजिए, जहां आपको मिलेंगे इजी टू फॉलो वैदिक garbh sanskar कोर्सेज, जिन्हें फॉलो करके हजारों प्रेग्नेंट लेडीज ने एक शांत, बुद्धिमान और संस्कारित शिशु को जन्म दिया। ऐप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।
गरिमा है
गरिमा गरिमा जोशी, इंदौर, मध्य प्रदेश।
वाह गरिमा, सगळ्यात पहिले तर मला तुझा प्रश्न ऐकून खूप खूप आवडलं. यासाठी आवडलं कारण की तू खूप खूप गोड मुलगी आहे. <laughs> सध्या बसली का मला माहित नाही, पण खूप गोड गोड प्रकाराने अगदी शांतपणे असं हळूहळू बोलणं, बिलकुल तोलून तोलून एक एक शब्दांना मोजून बिलकुल अगदी जप.
आहे, आपण त्याच्यातनं किती करू पाहू ते आपल्याला बघावं लागतं. शास्त्र तर खूप सारं म्हणतात, पण आता काय हिंदू धर्माला ही एक आपण त्याला म्हणतो लिबर्टी आहे किंवा एक फ्लेक्झिबिलिटी आहे की शास्त्र हे कालानुरूप असलं पाहिजे. शास्त्र हे मनुष्यासाठी आहे, मनुष्यशास्त्रासाठी नाही. तर त्याच दृष्टीने जसं पहिले आता सांगायचे की गर्भिणीला अमावस्येत बाहेर नाही पडलं, घराच्या बाहेर नाही पडलं पाहिजे किंवा नदी उल्लंघन नाही केलं पाहिजे, पण ते त्या काळी नदी उल्लंघन नौकेने व्हायचं नाही, तर ती रिस्क होती.
जी
अमावस्याला पूर्ण अंधार असायचं बाहेर, त्यावेळी इतके स्ट्रीट लाईट्स आणि हे सगळं नव्हतं, ते प्रकारच नव्हता. तर यासाठी कुठे काही आपल्याला लागून गेली की आपण पडून गेलो तर ते थोडं रिस्क फॅक्टर यासाठी होतं. तर ह्यासाठी जितकं शास्त्र म्हणतं त्यामधून नीर क्षीर विवेक ठेवून आपण जितकं करू शकतो तितकं करायचा प्रयत्न केलं पाहिजे. ठीक आहे. आता त्याच्यामध्ये काय काय केलं पाहिजे ती लंबी सूची आहे, तू किती करू पावणार ते तुझ्यावर आहे, पण बालसंस्कार हे अवश्य करायचे. शास्त्रीय दृष्टीने जर कधी तुला खरंच करायचं असेल थोडंफार तर श्रेष्ठ आहे की जन्माचे दहा म्हणजे दहा दिवसापर्यंत शांतीपाठ घरी केलं पाहिजे. जर कधी तुम्ही करू शकत असेल खूप श्रेष्ठ, नाही करू शकेल तर कृष्णा कमीशी संपर्क करा. तू इंदोरची ह्यासाठी म्हणून राहिलोय. ब्राह्मणांनी घरी येऊन शांतीपाठ केलं पाहिजे, ते केलंच पाहिजे. अकराव्या दिवशी आपण त्याचं शांती होते, त्याची मुख्य शांती, आणि मग आपण मुलाचं नाव ठेवतो त्याच्या त्या दृष्टीने बाराव्या दिवशी किंवा अकरा दिवशी. तर ते लिस्ट मी तुला उद्या पाठवून देतो, उद्या परवापर्यंत, है ना. तू त्याला जितकं करू शकत असेल त्याच्यामधून तितकं करायचं आपल्याला. शास्त्र ये हमारे शास्त्रकारों ने मनुष्यों के लिए लिखे, कालानुरूप शास्त्र का हमारे यहाँ ये ये है। हमारा धर्म कोई ऐसा नहीं है कि ये लिख दिया तो बस यही होगा। हमारा धर्म ये है कि काल के अनु, अनुरूप उस शास्त्र को हम करते हैं। जैसे पहले ये अमावस्या के दिन वर्जित था गर्भिणियों को बाहर जाना, वो उस समय जिस समय शास्त्र लिखे गए थे उस समय अंधेरा रहता था, ये लाइट्स वाइट्स थे नहीं, तो वो बाहर अगर आप जाओगे अमावस्या के दिन तो कुछ भी वो चा, चांदनी की दृष्टि वो भी नहीं है, तो आपको ठोकर लग गई और आप गिर पड़े तो उस समय जंगल और ये सब ज्यादा रहते थे, नीचे सांप बिच्छू आने की समस्या रहती थी। गर्भिणी को नदी का उल्लंघन करने को मना था कि नदी पार नहीं करना गर्भिणी ने, अब शास्त्र ने लिख दिया, अब आप तो मानोगे कि मतलब वेदः प्रमाण स्मृतः प्रमाणम शास्त्रम वचन प्रमाणम, लेकिन अगर कोई ऐसा बोले तो उसके साथ में उसको ये भी बोलना फिर कि फिर विपिन सर हमारे ये भी तो कहते हैं कि धर्मो धर्म भवति धर्मा धर्म उभौरपि कारणात् देश कालस्य देश काल ही तादृश, कारण देश काल ही धर्म को परिभाषित करता है। तो अब काल बदल गया, अब हमारे पास लाइट्स हैं तो अब हम जा सकते हैं। उस समय अगर नदी उल्लंघन करना मतलब नदी पार करना थी तो नाव से करनी थी, अब वो नदी पूर के अंदर और आप नाव चला रहे हो उसके अंदर तो कितना खतरा था, तो न करो।
जी जी
अब तो ब्रिज बन गए सारे <laughs> तो ब्रिज के ऊपर से क्या समस्या जाने में।
जी
तो वो हिंदू धर्म फ्लेक्सिबल धर्म है, बहुत फ्लेक्सिबल धर्म है। पत्रम पुष्पम फलम तोयम, भगवान कहते हैं तेरे पास अगर पैसे हैं तो मेरे को फल चढ़ा, फल तो नहीं चढ़ा सकता भगवान, मैंने ही सेब खाए हुए सालों हो गए। अच्छा फूल तो चढ़ा सकता है, फूल चढ़ा दे भगवान, वो फूल भी नहीं चढ़ा सकता मैं तो, ठीक है पत्ता ही तोड़ के चढ़ा दे <laughs> कोई सा। श्री राम जय राम जय जय राम। तो पत्रम पुष्पम फलम तोयम, भगवान ने सबसे पहले पत्रम कह दिया। तो इसीलिए जितना शास्त्र कहते हैं वो हम आपको परसों तक भेज पाएंगे, लंबी सूची है।
जी जी
<laughs> जितनी अपने से करते बने वो अपने को डिसाइड करना है। लेकिन हमने जो कहा वो ध्यान रखें, जो हमने पहले भी कहा था, जब प्रसव पीड़ा होने लग जाए तब श्रेष्ठ है कि उस समय अपन भगवान को नमस्कार करके ही निकलना है। जब प्रसव अपने को लगे कि अब वो समय आ गया, जब वो होने लग, जब वो अंदर जाते रहे पत्नी उस समय, तो पति को पत्नी के नमस्कार करना चाहिए उस समय, क्योंकि उस समय पत्नी जगत जननी आदि भवानी का स्वरूप है, वो नई सृष्टि को जन्म दे रही है। जब प्रसव की पीड़ा हो या जब अपने को ऐसा लगे कि अब हमको सी सेक्शन के लिए अंदर ले जा रहे हैं, तब अपने को मुखात तेचा गोड ना और राहु दे, सर्वश्रेष्ठ शक्ति संसार की अपने को भी मानसिक रूप से संबल देने के लिए क्या है, वही ये जिसको नाम लेके हनुमान जी ने समुद्र लंघन कर लिया। तो इसीलिए वही वही शक्ति है। हनुमान जी से पूछा कैसे कूद गए, तो हनुमान जी ने कहा पता नहीं, हम तो बस नाम लिया कूद गए भगवान का। तो वैसे ही जब अंदर जाते रहे अपने को श्री राम जय राम जय जय राम मन में चलने दो, क्योंकि जब आप वो नाम स्मरण करते हो तो सोचना ही नहीं कि क्या हो रहा है मेरे साथ में। वो वो फिर वो आपदाम अपहर्तारम दातारम सर्वसंपदाम, वही सब आपदाओं से हरने वाले और वही सब संपदा देने वाले हैं। तो इसलिए ये चीज करना चाहिए। जैसे ही प्रसव हो जाए, जब आपका शिशु हो जाए, जन्म ले जाए, तो शास्त्र तो कहते हैं कि पहला वहीं पे करना चाहिए वो पहला संस्कार तो, पर वो अब संभव नहीं है। वो शहद चटाते थे, वो सब वो सब दुनिया भर का करते थे, अब वो संभव नहीं है। लेकिन इसीलिए दूसरा तो कर सकते हैं कि अगर पिता हो अगर, तो आप पहले वो डॉक्टर को अगर बोल सको, अभी से ही बोल देना कि मुझे आप लिंग मत बताना बच्चे का, पहले मुझे बच्चे का मुख दर्शन करने देना, चाहे वो किसी भी लिंग, पुल्लिंग हो स्त्रीलिंग हो, पिता ने पहले दर्शन करना चाहिए। समझ में आया आपको? और उसके बाद वो करना चाहिए। और अगर वो पुत्र हो तो जिस कपड़े में पिता वो दर्शन कर रहा है वो हॉस्पिटल में उस बच्चे के, उसी कपड़े के सहित उसको स्नान करना चाहिए। ऐसा नहीं कह रहा हूं कि बिल्कुल भाग जाना चाहिए उसी समय में, जिस समय भी घर जाए, मतलब निश्चित रूप से आपकी सास होगी, शायद हो सकता है आपकी माँ भी आ गई हो, या कोई दो चार लोग रहते हैं घर के, तो जब भी पति घर जाए पहली बार उसके बाद में, तो उस कपड़े सहित स्नान करना है, कपड़े उतार के नहीं, कपड़े सहित स्नान करना है उसको।
जी
तो ये कुछ चीजें शास्त्र कहते हैं। हमारे दादाजी, हम आज ही सुबह किसी को कह रहे थे कि हमारे दादाजी इस मामले में, आहा श्री राम जय राम, आपने हमको देखा ना, आप समझ लो हमारे दादाजी, आप आप श्री राम जय राम। तो हमारे दादाजी से हम प्रश्न जब बचपन में पूछते थे कि आजोबा हे असं का बरं असतं, ऐसा क्यों करते हैं दादाजी, ऐसा क्यों होता है? तो हमारे दादाजी एक लाइन का उत्तर देते थे, हम तो आपको एक एक घंटे का उत्तर दे रहे हैं, वो एक लाइन का देते थे। जिन लोगों ने शास्त्र लिखे उनको तुमसे और मुझसे ज्यांनी शास्त्र लिहिलंय त्यांना तुझ्याशी आणि माझ्याशी जास्त समझ होती। फुल स्टॉप, बस खत्म बात। तो वो कपड़े में स्नान क्यों करना नहीं सोचना अपने को, लिखा है ना करना है, अपनी इच्छा है ना कि अपने को शास्त्र के अनुसार करना चाहिए। देखो श्री राम जय राम जय जय राम, जो शास्त्र को रखता है फिर शास्त्र उसको कभी नीचे नहीं देखने देता, हंड्रेड परसेंट। जो मनुष्य रोज विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करता है उसको कभी अपयश कीर्ति, उसको कभी अपकीर्ति नहीं हो सकती उसकी, उसका नाम ऊंचा ही होता रहता है। तो ये हमारे शास्त्र में लिखा है। अब तो लंबी सूची है, जितना कर पाए आपके ऊपर है।
जी अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे सर। मधु मांडवी जी का है, इनका छठवां महीना ये कांकेर छत्तीसगढ़ से है।
एक मिनट अपन होल्ड करू शकतो का विनोद?
हो प्लीज।
संतोष को फोन लगा दे, कार लेके आ जाए, है ना। साकेत सर को भी पूछ ले कि साकेत सर न्यूटन पे ही रहना, न्यूटन विला पे हमको तुरंत निकलना पड़ेगा यहाँ से एयरपोर्ट के लिए, क्योंकि हम वो बस इनके पड़ जाते तो फिर हम भी, हमारी पत्नी सही कहती है हमें लगता है। <laughs> साढ़े आठ बज गई है। दोनों को फोन लगाओ, साकेत सर को भी और विनोद सर को भी, कि न्यूटन्स विला पे रहें कार लेके।
प्रश्न लूँ जी।
हाँ
मधु मांडवी जी है, छठवां महीना, कांकेर छत्तीसगढ़ से। इनका कहना है, विपिन सर प्रणाम और कृष्णा कमिंग की पूरी टीम को आभार।
श्री राम।
मैं अपने बच्चे को वैज्ञानिक बनाना चाहती हूँ, अर्थात मैं चाहती हूँ कि उसके मस्तिष्क के दोनों हिस्से दाएं और बायां समान रूप से विकसित हो।
आप आखिरी प्रश्न अब जो लिखे होंगे वो ले लेना आप, क्योंकि है ना फिर अपन इसके बाद
जी बस ये आखिरी ही प्रश्न है। ठीक है सर, तो उसके लिए क्या क्या एक्टिविटी करनी चाहिए?
जो कृष्णा कमिंग करा रहा है वो करना चाहिए।
जी एक मिनट।
ये ब्रेन के लेफ्ट और राइट <laughs> आगे बढ़ते तो हम इस पे भी शुरू हो जाएंगे फिर।
जी जी सर। आ, सर मैं एक दो मिनट लेके आपको।
देखिए हम हम साइंस, हम हमारी ज़िंदगी बीत गई साइंस में और फिजिक्स में और इन सब चीज़ों में, ठीक है। हमारे पढ़ाए हुए स्टूडेंट्स मैसाचुसेट्स से लेकर तो हार्वर्ड से लेकर तो सब दूर हैं हमसे। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के पीएचडी स्कॉलर garbh sanskar में प्रश्न पूछ रहे हैं अभी फिलहाल, ठीक है। हम इसीलिए नहीं कह रहे कि हम कोई अभिमान में बता रहे हैं, हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि विज्ञान का ये जो प्रकार है लेफ्ट ब्रेन राइट ब्रेन, और उसमें अभी हम क्या करें जिससे लेफ्ट ब्रेन डेवलप हो जाए और राइट ब्रेन डेवलप हो जाए, ये उनको उनको ही मुबारक हो जो ये करके आप लोगों को मूर्ख बनाते हैं। मत करिए, इससे कुछ नहीं होता है। डन, हम कह रहे हैं। अभी अभी तीन चार दिन पहले हमको मंत्री जी ने हमसे पूछा, तो मंत्री जी भी कौन, क्या दे रहे हैं? हमें समझ में नहीं आ रहा है क्या बोल रहे हैं, हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो तो विनोद सर, विनोद बद्दल के उनके बारे में बताना है कि साकेत सर के बारे में? ठीक है। तो हमको अभी तीन तीन चार दिन पहले की बात है, हमको जो यूनियन कैबिनेट हेल्थ मिनिस्टर हैं उन्होंने हमसे प्रश्न पूछा <laughs> कि आप ये गर्भ संस्कार जो कर रहे हैं तो ये आप क्यों कर रहे हैं, मतलब इसका उद्देश्य क्या है? तो हमने उनसे कहा, अब आप प्रश्न <laughs>
जी सर, जी बस। आखिरी प्रश्न सर कुनाली विश्वास जी का है, पांचवा महीना, प्रयागराज उत्तर प्रदेश से।
श्री राम,
सर क्या भक्ति सभी बंधनों से परे है या भक्ति भी शास्त्रों में बंधी हुई है? जैसे सामान्य लोग शास्त्र आदि के बारे में जानते ही नहीं हैं।
लंबा प्रश्न हो जाएगा और कोई एक, इसका उत्तर तो हमारे पसंद का उत्तर है क्योंकि <laughs>
ठीक है। आ, सर मुझे मेरे और मेरे पति गुरु की तलाश में हैं, किंतु हमें गुरु नहीं मिल रहे हैं, तो क्या हमें गुरु की प्राप्ति कैसे हो सर?
हाँ, गुरु इसलिए नहीं मिलते लोगों को क्योंकि वो गुरु थोड़ी खोजते रहते हैं, वो भगवान को खोजते रहते हैं। देखिए, आप जिसको गुरु मानते हैं ना, वो मनुष्य है, और मनुष्य और भगवान में अंतर रहेगा ही। लेकिन फिर क्यों गुरु परंपरा अपने भारत में इतनी सुदृढ़ रही? भारत को बचाया ही गुरु परंपरा ने, भारत में धर्म बचा ही गुरु परंपरा के कारण। गुरु ये हमारी श्रद्धा के कारण मनुष्य को भगवान मानना है, लेकिन उस मनुष्य में भगवान खोजना नहीं है, है ना। कोई है जो आपने आपने किसी को गुरु बनाया, लेकिन आपको कुछ दिनों बाद लगने लगता है ये तो सेलिब्रिटी इसको ज़्यादा वजन देते हैं, कलेक्टर साहब आते हैं तो उनको पहले अंदर ले लेते हैं, ये कैसे गुरु?
जी।
कोई गुरु है उनके बारे में आपको पता पड़ता है कि ये तो सिगरेट पीते हैं।
जी।
तो क्या होता है कि हम खोजते हैं उस परफेक्ट की जो हमारी लिस्ट है उसमें एक भी अगर पॉइंटर इधर हो गया तो याद रखिए गुरु की खोज में निकलना है, भगवान की खोज में नहीं। उस जिसको आप गुरु बनाते हैं वो मनुष्य है, और वो मनुष्य को आपने श्रद्धा की दृष्टि से गुरु स्थान दिया हुआ है, भगवान का स्थान दिया हुआ है। तो इसीलिए मुझे लगता है कि कई लोग जीवन में आखिरी तक बिना गुरु के ही चले जाते हैं, क्योंकि वो कहते हैं हम तो तैयार थे, गुरु मिले ही नहीं।
जी
<laughs> नदियों ने मर्यादा बनाए रखना चाहिए, किसी दिन उमड़ घुमड़ के वो स्वयं समुद्र को प्राप्त हो जाती है। तो याद रखिए, हमारी तीव्रता विचारों, हमारी तीव्रता उत्कंठा बहुत ज्यादा हो कि मुझे रोना है किसी के पास बैठ के, बस मुझे रोना है, मैं ऐसा कोई कि जिसके पास बैठ के मेरी प्रश्न पूछने की इच्छा खत्म हो जाए। मेरे दिमाग में जाते समय बहुत प्रश्न रहते, लेकिन उनको देख के उनके पास बैठो और ऐसा लगे कि प्रश्न ही पूछना खत्म हो जाए, ऐसा लगे उनके पास में उनके गोद में सिर रख दूं और वह सिर के ऊपर से हाथ फेरते रहे, बस समझ लेना वो गुरु है। और हम में से हर मनुष्य को ऐसे किसी मनुष्य की तलाश है कि नहीं, आप खुद सोचो।
इसीलिए भगवान भी जब अवतरित होके आए तो उनको गुरु करने पड़े। इसीलिए गुरु परंपरा अपने यहाँ होना ही चाहिए। लेकिन हमको गुरु इसलिए नहीं मिलते क्योंकि हम गुरु की खोज में नहीं है, हम भगवान की खोज में लगे रहते हैं। वो होगा नहीं। भगवान कहते हैं कि तुम पहले मनुष्य के प्रति तो समर्पण लाओ गुरु भाव में, मेरे प्रति क्या लाओगे? क्योंकि अगर मेरे प्रति समर्पण ला रहे हो तो जिस दिन मैं अवतरित होकर अगर किसी तुमको मिल गया तो तुम मेरे से भी कटुता रखना शुरू कर दोगे। अगर मैं बोलूंगा कि मुझे तुम्हें ये चीज पसंद नहीं है, और तुम मेरे में भी कुछ खोट खोट निकाल दोगे। कृष्ण अगर इस संसार में जन्मते अभी तो तुम उन्हें गुरु मान लेते क्या? सोचो, नहीं मानते। क्यों? सोलह सौ रानियां हैं,
जी।
सोचने जाते इतना कि क्यों है? सोचो आप। राम जी जन्म ले लेते तो आप गुरु मानते क्या? श्री राम जय राम जय राम। नहीं, गर्भवती थी स्त्री और उन्होंने त्याग दिया।
जी।
तर काय आहे, आपल्याला सगळ्यात काही ना काही खोट काढायची है। और गुरु ने अगर कहा कि दिन नहीं ये बाहर रात है, तो दोपहर को बारह बजे भी मेरे लिए रात है। मैं फिर उसको वजन, मैं उसको तो अपने तराजू पे तोल तोल के देखने वाला कभी गुरु नहीं कर पाता। गुरु के पहली बार पहली बार हम गुरु से मिलते हैं, उसके बाद जीवन भर सिर्फ दर्शन करते हैं। गुरु का आचरण नहीं, गुरु के चरण देखने चाहिए, और हम गुरु के आचरण देखने में लगे रहते हैं। कैसे होगा फिर? रघुकुल शिरोमणि आप सब पे अपनी कृपा रखें। जिसके पावित्र्य का प्रमाण स्वयं अग्नि ने दिया, वो माँ सीता आप लोगों पर अपनी कृपा बरसाएं। श्री राम, जिसका जीवन राह से शुरू हुआ और खत्म ही म पे हो जाता है, ऐसे मारुति आपके ऊपर, हनुमान जी की कृपा आप लोगों पर बनी रहे, सारे संकट आपसे हर लें। श्री राम जय राम। जिन्होंने अपने माता पिता को बिठाकर उन्हीं के आसपास परिक्रमा करके ब्रह्मांड की परिक्रमा करने का सिद्धांत प्रतिपादित किया, ऐसे भगवान महागणपति आपके जीवन में सब वृद्धि सिद्धि सुख ऐश्वर्य लेकर, मेधा लेकर आए। यही मेरी प्रार्थना है। श्री राम।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। चलिए, समय का ध्यान रखते हुए आज के प्रश्नोत्तर के इस सेशन को हम यही विराम की ओर ले जाना चाहेंगे।
श्री राम जय राम। जो बचे हुए प्रश्न होंगे उनको बोल दीजिए, कुछ दिनों बाद ही हम ले लेंगे।
जी जी, मैं एक बार बोल देता हूँ।
नहीं, प्रश्नों के नाम मत लीजिए, आप तो बोल दीजिए कि हम अगले बार।
जी जी हाँ, जिनके जो प्रश्न बचे हैं अगले सेशन में हम सत्र में जरूर लेते ही है। वैसे
आप मुझे क्षमा करिए, आप सब लोग बहुत मेरे ऊपर कृपा रखते हैं, लेकिन आज मुझे जाना ज़रूरी है। मतलब उनकी फ़्लाइट लैंड हो जाएगी और उससे वो बाहर आएंगे और मैं नहीं दिखूंगा, ये सही सौजन्यता नहीं है ना। मेरे घर पे रुकना है उनको शाम को, तो इसलिए मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि जो संत महापुरुष हैं, सन्यासी हैं, उनकी भिक्षा मेरे घर पर हो, वो मेरे घर पे रुकें।
घर में वैसा माहौल बनता है, संस्कार मिलते हैं बच्चों को, तो बस इसीलिए।
नहीं, बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो चलिए आज के सेशन को हम यही विराम की ओर ले जाना चाहेंगे।
श्री
हमेशा की तरह आज का सेशन अच्छा लगा हो तो गूगल प्ले स्टोर पर जाकर फाइव स्टार रेटिंग देना ना भूलें और आगे अन्य रोचक जानकारियों के लिए हमारे कृष्णा कमिंग के सभी पेजेस, सोशल मीडिया साइट्स को आप बिल्कुल फॉलो करें।
श्री राम।
तो आपके और विपिन सर से प्रश्न होंगे तो आप निश्चित तौर पर अपने व्हाट्सएप द्वारा भेज सकते हैं। तो चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। सर आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
शुभ रात्रि, नमस्कार।
श्री राम।
अगर आप इस वीडियो में अभी तक बनी हुई हैं तो कॉन्ग्रेचुलेशंस। अपने शिशु को गर्भ से ही संस्कारित करने के अपने एफर्ट्स को और बूस्ट कीजिए। यह वीडियो और इसके जैसे कई प्रेगनेंसी और गर्भ संस्कार से related audios, videos, live sessions, activities आपको कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार ऐप पर मिलेंगे, जिन्हें फॉलो करके आप भी एक शांत, बुद्धिमान और संस्कारित शिशु को जन्म दे सकती हैं। ऐप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।
डाउनलोड करें कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार ऐप और जरूर अटेंड करें प्रोफेसर विपिन जोशी सर की फ्री डेमो क्लास।